आइए है चलो guys settle up quickly इधर और उदर इत्ती जगह खाली है यार कुछ तो adjust करो ऐसा मत करो guys those who are coming right side में right side में उदर भी जगह खाली है वो बीच में इधर first time में good morning everyone yes jittilog online offline connected भाई सिर्फ जो भी भाई सुनो तू camera के बास बटाए इस साइड आजा वो गलती से भी हलाना तो पूरा game अल जाएगा सिर्फ इस साइड आजा and make sure उदर जितते भी लोग उसके आजू बाजे में बैटे हो मतलब गलती से भी वो नियालना चाहिए वो पीच रख वीच रख वीच रख सुना इवापस के ओगे डन रितेश भाव चालू गरू चालू गरू बंद गरू चालू गरू मैं आज मैं नहीं आर ऐसा मत कर हाँ चालू आम शूर इस दन लेट्स गेट स्टाड़े अगे अच्छो गूड मानिंग हाँ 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 तो कैसा रहा आप सब का कल का पहला दिन कल बहुत जोशता है मैं आपको बता हूँ आप लोग का दिन कैसा रहा होगा कुछ लोग कुछ लोग क्या कर रहा है मालम है घर पे गए सिर्फ बेड दिखा एंड बेड वाज लेक आजा मेला पच्छा इत्ती वेनत नहीं करते आजा जो सोई यह सीधा सुबह उठे हैं कुछ तो सबसे पहले बाहर जा करके हां ऐसे इंसान है यह लोग छोड़ते नहीं है कुछ को समझ में आया होंगा भाई अपन बहुत गलत चका आगए क्या है एसा थुड़ीन होता है कुछ लोगों को एकदम पहले दिन ही सीरियस ने सागय ओग ने आपन पहले दिन से पढ़ेंगे तेरा भाई तेरा भाई फरस्ट अटेम में रेंक लाएगा ठीक है यह न ऐसा होता है पहले दिन तो कुछ लोग अपने घर में कॉल करके और इतना उदास क्यों है, कुछ नहीं मम्मी, अपन बता भी नहीं सकते कि अपने साथ हो क्या रहा है, पहली बार उनको समझ में, पहली बार तुम सब को समझ में होंगा, कि foundation में जितता content था, उसका 10 times यहां पर already है, yes, but एक बात समझ के रहो, everything will go on and it will work, चलो, आ रहा है, आ र आता, let's revise, बोलो, हाँ, अचा, कितने लोग ऐसे हैं, please एक बार हाथ उटाओ, जो कल नहीं थे, आज है, कल नहीं थे, आज है, आज है, okay, okay, ठीक है बटा, डरना मत, यहां सब देखके डरना मत, चलो, let us start, let us start, आपको अगर याद हो, मुझे याद आ रहा है, हाँ, who is the father of income tax Sir James Sultan, पहली बार full-fledged में act आया था, in the year, 1922, फिर आपको अगर याद हो, तो आजादी के बाद act बना था, in the year, 1961, everybody please participate, yes, okay, इसके बाद हम लोग ने देखा था, कि भी है, income tax act है, okay, so यह जो act है, इसके अंदर में कितने section है, to 98, किते schedule है, 14 schedule, is the act applicable to whole of India, yes, the act is applicable to whole of India, what are the components of income tax, मतलब, income tax के साथ क्या सी पादना पड़ेगा, यह rules भी पड़ने पड़ेगे, क्या notification भी पड़ना पड़ेगा, क्या circular भी पड़ना पड़ेगा, क्या case law भी पड़ना पड़ेगा, अरे हाँ भाई हाँ, yes, AC cheese, which is a communication of any change is called as, circular notification, yes, अच्छा, internal communication of department के लिए, circular, all notification dash months before exam are applicable, six months before are applicable, अच्छा, मुझे एक बात बताईए, यह जो case law है, यह भी हमको साथ साथ में पड़ने है, yes, इसके बाद हम लोगों ने देखा था, क्या act के अंदर क्या होते है, act के अंदर में section होते हैं, subsection होते हैं, फिर क्या, proviso, proviso क्या होता है बिटा, exception to section, yes, इसक schedule, schedule के अंदर में क्या दिये हैं, formats and tables, याद आ रहा है क्या मालिक आपको, अच्छा, हम, तो हमने इस भाई के घर पे रेड मारी थी, अगर तुमें यहाँ दो तो, इस भाई के घर पे रेड मारी थी, यह भाई चिलाने लग गया था, क्या हमार पास power है, यह भाई चिलाने no taxes can be, आवाज ना आई, no taxes can be levied or collected, ना ना भाई, बहुत सारे लोग बोल नहीं रहे, जिसने आवाज नहीं ने काली, revision में उसको छे attempt की गसम, चलो, हाँ, article number 265, no taxes can be levied or collected, except by authority of law, तो यहाँ पर हमने देखा था, क्या मोदी जी रात में आ करके कह सकते हैं, भाई और बहनो, नोट बंद हो सकते हैं, tax नहीं आ सकता है एक दिन में, yes or no, तो इसके लिए अगर किसी भी तरगा का tax भारत के अंदर में लगाना है, आपको कोई law चाहिए, यह law किसी authority के द्वारा पास होना चाहिए, हाँ, so who makes law in India, who passed the law in India, क्या पार्लेमेंट सेशन में नहीं है, तो भी भारत में कानून बनाया जा सकता है, अच्छा, इसके बाद में कई बच्चों ने कल मेरे से एक और सवाल पूछा था, तो मैंने कहा, हाँ, mask का यह सवाल हो सकता है, तो मैं कह दू, उन्हेंने कहा, sir, यह ordinance word क्या होता ह है, मैं फिर एक बार आपको बता दू, ordinance का मतलब होता है, temporary law, ordinance का मतलब क्या होता है, temporary law, जब भी कोई ordinance पास हो गया, इसके बाद जब भी Parliament वापस setup होता है तो इस ordinance temporary law को Parliament में क्या कर जाता है, approval मिल जाता है या तो mandatory law बन जाता है या तो फिर उसे क्या कर दिया जाता है खतम कर दिया जाता है उस temporary purpose के लिए तो technically ordinance is nothing but temporary law अच्छा, इसके बाद इसके बाद हम लोग ने समझा था levy, levy का मतलब क्या करना है impose, collect collect का मतलब क्या है, सिर्फ collection या recovery भी आता है recovery भी, हाँ तो भाईया, parliament के पास power है या तो president के पास power है हम लोगों ने देगा था, या तो parliament के पास power है yes or no या तो parliament के पास power है, या तो किस के पास power है President, हाँ मैं को एक और चीज़ याद आई थी, यह जो tax collect करने का power है, यह सिफ center के पास है, yes or no, yes, आपको याद होगा article number, article number, article number 246, union list के अंदर में, entry number 82, taxes on income, other than on agriculture, yes, agriculture पे tax collect करने का power ही नहीं है या center के पास नहीं है, शानदार, तो किसके पास है, state, collection फिर भी कौन करेगा, center, और क्या बाद में इसे divide किया जाएगा, मोदी जी divide करेंगे, President divide करेंगे, President divide करेंगे, as per the recommendation of Finance Commission, Malik, हाँ, अरे हाँ, चीक है, सो जितने भी taxes and duties collect किये जाएगे, center और state के बिट में divide किये जाएगे, ऐसा लिखा था, article number 273 में, yes, हमें कितने, हमें कितने, हमें कितने, ये पढ़ने हैं, बताओ, हमें दो चीज पढ़नी है, कल हमने सिर्फ एक ही वर्ड पढ़ पाये थे, भाहिसा, भाहिसा कल एक ही वर्ड पढ़ पाये थे, बहुत लोग शौक हो गए थे, एक ही वर्ड कैसे पढ़ा हमने, हमने बुला हम तो एक ही वर्ड पढ़ेंगे, कलम ने सिर्फ act पढ़ा कलम ने सिर्फ act पढ़ा अब act पढ़ने के साथ साथ बहुत सारी चीजे हैं जो हम लोगों को समझनी पढ़ेगी हमें सबसे पहले तो ये समझना पढ़ेगा how law works आखिर ये जो law है ये work कैसे करता है आखिर ये जो law है ये work कैसे करता है तो आज मैं आपको सम्झाने जाना हूँ तीन मेकानिजम के किस तरीके से क्या करता है बिटा law work करता है understand how law works आईए give the heading how law works सबसे पहले है law makers law implementers law interpreters समझे तीन मेकानिजम है law maker law implementer and law interpreter मन में यार कभी-कभी यह सवाल आता होगा कि यार कैसे पता चलता है कि amendment करना है क्योंकि कल मैंने आपको समझाया direct tax एक ऐसा subject है जिसके अंदर में amendments आते हैं तो कभी सोच के देखे कैसे पता चलता होगा कि क्या amendment करना है ऐसा होता होगा क्या कि वो law की देवी नहीं है आँखो में पत्टी बंदी होती है वो दीदी ठीक है वो आती होगी law maker को बोलती है ओ हेलो सुनो ना उठो ना यार ठीक है तो कल से एक नया law बनाना है ऐसा होता होगा तो समझता कैसा होगा कि यार law किस point पे बनाना है एक question आता है समझता कैसा होगा अभी जैसे अगर आप देखिए आप लोग जब भी आज कल YouTube उपन करते होंगे तब आप क्या करते होंगे देखना है एक ad देखते होंगे रात में गेम खेला आप यहां पे वो pause ले लेते हैं और कोई तकलीव आ गई तो जंगली रमी पे आओ ना महराज याद रहे गया रात में गेम खेला आप question आता है रात में कौन सा गेम है और इसमें तकलीव भी आ गई अगर मान लग तकलीव आ भी गई तो जाना कहा है जंगली रमी पे अब सौंजिये, ये एक नई चीज चालू हो गई, ड्रीम 11 हो गया, रमी सरकल हो गया, अब दिखिए नई चीज चालू हो गई, लोग इसमें पैसा भी लगा रहे हैं और पैसा कमा भी रहे हैं, लोग उन्हें तो करोड़ो रुपे कमा लिए, एस पर देम, ठीक है, अब question arise कि present situation में किस चीज की need की ज़रू होता है, recent times में आप लोगों ने देखा हो का बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, bitcoin, ethereum, जिसको हम क्या कहते हैं, cryptocurrency, तो cryptocurrency का trade चालू हो गया, इसके उपर एक बहुत बढ़ा discussion चालू हो गया, whether it should be legal, illegal, yes, अब इसके उपर law की ज़रूती, these are the latest update तो जब भी कोई latest update होता है, किसी भी country के अंदर में, lawmaker सबसे पहले क्या करते हैं, इसके उपर bill बनाते हैं, तो lawmaker सबसे पहले क्या करते हैं, law बनाते हैं, understand, they make law, तो law कुन बनाता है, M-O-L-J, with respective ministry, ministry, तो सबसे पहले, they make law, इसको हम क्या कहते हैं, called as bill, यादा रहे गया, called as bill, तो इसको कहा जाता है, bill, सबसे पहले इसको क्या कहा जाता है, bill, called as bill, तो यह लोग सबसे पहले bill बनाते हैं, bill is nothing but a draft law, yes or no, draft law, draft law, draft law जाता है, both houses of parliament, both houses of parliament, और parliament session में नहीं है, president, yes, इसके बाद इसको क्या मिलता है, president ascent, और president ascent के बाद यह क्या बनता है, act, तो I guess यह तो आप अपने बच्पन से पढ़ते आ रहे हो, सबसे पहले bill होता है, बस कल आपको नया समझ में आया, bill का drafting किसके थू होता है, M-O-L-J, ministry of law and justice, ठीक है, फिर वो respective ministry के साथ बैठते है, अब जैसे income tax related है, तो ministry of finance के साथ बैठेंगे, और उनके साथ एक combined discussion, sir एक minute, ministry of law ही बना सकती थी, इनकी क्यों जरौत थी, आपके मन में इस सवाल उठना चाहिए, कि अगर income tax related matter है, तो से ministry of finance बना सकती थी, ministry of law and justice को जूडने का क्या काम था, जूडने का काम इसलिए था, क्योंकि ministry of finance को ये नहीं बताना कि criminal, हम कोई provision ऐसी ना अट्रैक कर दें, जो criminal law or other law से impact कर रही हो, जो criminal and other law से impact कर रही हो, yes or no, तो इसलिए वो दोनों बैट करके बिल बनाते हैं, अच्छा जी, फिर ये जाता है both houses of parliament, पहले लोगसभा, फिर राज्यसभा, राइट, अगर ये finance issue है, तो पहले लोगसभा में जाता है, और फिर ये कहां जाता है, फिर ये कहां जाता है, understand कीजेगा, जैसे ही ये law बन गया, सिर्फ law बनना काफी है, सिर्फ act काफी है, या rules भी लगेगे, rules भी लगेगे, मतलब इसको implementation करना पड़ेगा, अब आप सोच के देखे, कानून तो हम लोगों ने बना दिया, लेकिन implement करने के लिए एक permanent body चाहिए, yes, क्या सरकार implement कर सकती ह है, well, the answer is no, पूछो क्यों, क्योंकि सरकार हर 5 साल में बदल रही है, we need a permanent body, irrespective of what is government, or whose government it is, are you getting the point, हमें कोई फरक नहीं पड़ता कि ये सरकार किसकी चल रही है, we need a permanent body, सरकार आएगी, जाएगी, एक permanent body जो ही revenue को collect करेगी, इसके law को implement करेगी, yes or no, no doubt, it will function under the ministry of finance only, but you need a permanent office, जो इसको क्या करते रहे, implement, चाहे सरकार कोई भी हो, किसी भी तरह के का political setup हो, so, law implementer बनाये गए, क्या आप जानते हैं, दो law implementer बनाये गए, CBDT and CBIC, CBDT and CBIC, ऐसे दो law implementers बनाये गए, CBDT जो है, यह किस से related matter handle करता है, CBDT यह DT से related matter handle करता है, CBIC यह IDT से related matter handle करता है, CBIC यह IDT से related matter handle करता है, यह law को implement करवाते हैं, मतलब technically, rules बनाने का काम हो गया, notification लाने का काम हो गया, circular लाने का काम हो गया, वो सब यह ले के आते हैं, Are you getting the point? अब देखिए, हम कहते हैं न, law में कैसे amend होता है, पहला, lawmaker current situation को देख करके यह समझता है, कि किसी law की जरूरत है, बरबर है, अब law तो उसने बना दिया, लेकिन ground reality उसको पता है क्या ब्रो, अरे हाँ यहाँ, answer is न, उसको ground reality नहीं पता, जैसे मैंने आपको कल भी example दिया था, continue करते हैं, lawmaker ने बना दिया कि यह आधार जरूरी है, रिटन बरने के लिए, लेकिन non-resident आया कि नहीं आया है issue, non-resident आ गया, non-citizen आ गया, यह बोलेंगे हम कहां से आधार बरेंगे है, हमार को तो तुम आधार दे ही नहीं रहे हो, जब आप मेर को आधार दे ही नहीं रहे हो, मैं रिटन कहां से बरूँ, yes, तो ground reality के issues lawmaker को नहीं समझ रहे, तब जाके law implementer suggestions देता है, rules बनाता है, notification लाता है, circular लाता है, कि sir आप lawmaker ने law बनाया दिल्ली में बैठके, बहुत अच्छी आता है, लेकिन ground reality हमार को समझ में आ रही है, अब जैसे मैं आपको समझाता हूँ, ground reality क्या होती है, अगर देखा जाए, तो भारत के अंदर में, जम्मो कश्मीर, मेगालिया और आसाम, यह तीन जगह एक issue है, अब issue के हैं मैं आपको समझाता हूँ, यह क्योंकि दूसरे दे अब problem समझ, एक basic understanding समझना, ठीक है, एक मिन देखा सुमनी, ठीक है, यह बंदा, बंगलादेश से भारत आ गया, ठीक है, यह मेरा भाई, बंगलादेश से कहा आ गया, भारत, अब issue समझी क्या है, lawmaker ने law बना दिया, आधार जरूरी है return भरने के लिए, ठीक है, यह इंडिया मैं आ करके इसने मस्त धंदा चालू कर दिया, मतला business, ठीक है, इसने धंदा चालू कर दिया, अब issue समझी है, documents illegal बन सकते हैं, हाँ यहाँ, तुम भी जामते हो, गाड़ी चलाना आए ना आए, पर लड़की के पास driving license तो आई जाता है, गलत बोल रहा हूँ मैं, हाज क्या र लड़किया ऐसी नहीं चलाती न, जबरदस्ती कुछ भी, है न, आता है उनको पार्किंग में लगाते, ऐसा नहीं होता, है न, कुछ भी सूचते हैं, मैं हूँ, बेच चलाना, ठीक है, बले उनकी height ना हो, क्या हुआ, पर गाड़ी हो संबाल सकते हैं, अब समझ मेरे बच् फेक डॉक्यमेंट के भरो से भाई ने बना दिया आधार, पकड़ाधार, बरबर है, अब मेरी बात सोच करके देखो, अगर इसको आधार दे दिया, तो डोंट यू थिंक इसे इंडियन सेटिजन मान करके, इंडिया के व्यक्तियों को जितने rights है इसको भी देने पड़ें जितने provisions है इसके लिए भी लागू हो जाएंगे, पर ये legal है या illegal है, अरे मतलब entry इसका, legal है या illegal है, अब मेरे को एक बात बताईए, जब तक ये clarity नहीं आ जाती, या इस बात पर provision नहीं बन जाता, कि भी या इसकी citizenship ही legal है या illegal, अगर हम इस पर आधार की applicability दे दे या इसक पर problem भी तो आएगी न, क्योंकि ये विक्ति यहाँ आ गया, अब सरकार ने क्या किया, ground reality, जम्मो कश्मीर, आसाम और मेगालिया, इनमें क्या किया, आधार की applicability को side कर दिया, आधार की applicability को क्या कर दिया, side, उन्होंने बुला, भी है यहाँ के लोगों को, हम जब तक कि ये ensure नी हो जाते, कि citizen है या नहीं है, तब तक कि हम इन पर आधार की provision लगाएंगे, नहीं, अब समझिये, क्या हुआ जरा समझिये, ये विक्ति मेगालिया में है, income तो अन कर रहा है, income अन कर रहा है तो return भरना पड़ेगा, हाँ, आधार है क्या, law maker ने तो law बना दिया, आधार लगेगा, ground reality क्या है, अधार मिल रहा है क्या इसको मेगाले में, अब समझ में है, problem क्या है, अब इस problem को कौन communicate करेगा, implementer communicate करेगा, तो next year जब amendment आएगा, law implementer बताता है, कि sir, आपने दिल्ली में बैटके कानून तो बना दिया, you made the law by sitting in Delhi, but it cannot be applied in Jammu Kashmir, Assam and Meghalaya, so it is not only non-resident, it it is also the people who are questionable as resident, इनके लिए भी आपको exception लाना पड़ेगा, तब जाके next year क्या आता है, amendment, so, यह law implementers क्या करते है, law implementers, make rules, bring notification, bring circular, suggest changes तो central board of direct taxes and central board of indirect taxes and customs, CBIC का full form, central board of indirect taxes and customs, यह क्या करते है, यह law को implement करने में help करते है, तब जाके पता चलता है, अगले साल क्या आने वाला है, amendment, तो किसी के सपने में यह आती वो law की दी दी, बताने के लिए कि भीयत एको amendment करना है, this is the practical implication इसके कारण क्या आता है, amendment आता है, अब आप मुझे सोच के बताईए, अब आप मुझे सोच करके बताईए, lawmaker ने law बना दिया, implementer ने उसे क्या कर दिया, implement कर दिया, लिकिन क्या question आ सकता है, मेरे को applicability को ले करके, मतलब as a taxpayer, can there be dispute between income tax department and SSI, yes or no, can there be dispute, yes, अब जैसे मैं आपको एक छोटा सा example बताता हूँ, इस बात को हम आगे और discuss करेंगे, अब मुझे एक बात बताईए, एक theater था, theater का नाम था Priya Theater, based on real facts, ठीक है, अब Priya Theater के पास होता क्या था, कि जो गुंडे थे, ये लड़कियों को परिशान करते थे वहाँ पर, जो family आते थे उनको परिशान करते थे, और इससे theater का business कम हो रहा था, अब theater वाले ने क्या क्या क्या, उनको amount pay करना चालू किया, कि भी हमारे आनेवे customer को तुम छेडोगे, नहीं, बरे बरे, ये जो खर्चा क परिया क्या प्लीज मेरे जर्नल एंट्री पास कर सकते हैं इसकी, क्यों नहीं कर सकते भाई, पैसा तो धन्दे से ही दो गया, चलो तुमने निकाल करके check दे दिया, भाव को, ठीक है, अब तुमने निकाल करके दे दिया, अब जर्नल एंट्री पास क्या हुई, protection money paid, ऐसे बाकाइदा P&L को debit किया, protection money paid, matter AO के पास गया, AO assessing officer income tax officer, matter AO के पास गया, AO बोले, क्या, इदर, क्या पी किया यह, किस protection का payment है यह, और इतना, इतना ही लगता, अनला सर, यह ऐसे गुंडे थे, business नहीं करने दे रहे थे, एक मिनिट, इस तरीके का कोई भी payment, भारत का सम्विधान अलाव नहीं करेगा, मैं इसे disallow कर रहा हूँ, आपके profit में add back कर रहा हूँ यह, सर, एक मिनिट, आप इसे add back नहीं कर पाएंगे, it's a business expenditure, मेरे business को protect करने के लिए, protection के लिए है, मेरे business को, अरे, मेरे business को protect करने के लिए, मेरे को यह खर्चा करना पड़ेगा, you have to allow it, hello, आपने यह पूलिस को दिया होता, as a bribe, तो भी allow नहीं करता मैं, because it is a breach of law, ऐसा थोड़ी में, सरी, एक मिनिट, breach of law होगा, पर मेरे धंदे के लिए तो है, आप जिस income को tax करना चाहरे है न, वो उसी धंदे से आ रही है, तो आपको अगर tax करना है, तो यह खर्चे का deduction मेरे को देना पड़ेगा, matter आ गया, can protection money, और expenditure genuinely incurred for the purpose of business, क्या हम इसे income tax में deduction ले सकते, issue आ गया, अब law क्या बोल रहा है, law maker ने तो law बनाया, कोई भी breach of law के लिए क्या नहीं करोगे, deduction नहीं देंगे, एक और, Tara Singh अपना truck लेके जा रहा था, Tara Singh को जानते हूं नहीं जानते हूं, गदर भाव वाले अपने, truck लेके जा रहा था में निकला गड़ी लेके, रस्ते पर वो सड़क प और आप truck वापस चला, अब यह penalty paid थी, हाँ यहाँ, ठीक है, traffic, infringement, payment, done, आपने तो PNL को debit कर दिया, यहो, है, क्या है, hand pump, allow कर, ने तो hand pump, यह hand pump उदर रहते हैं, इंडिया अल्रीड डेवलप्ड है, हमारे पानी के सपला आते, वो सब ठीक है, allow करना पड़ेगा, genuine business expenditure, अगर मैं यह खर्चा करता ही नहीं, आगे truck चलता ही नहीं, तो आप जिस income को tax करने जा रहे हैं, वो मेरे लिए business का genuine expenditure था, पर बताएए, किसी भी law को तोड़ने के लिए जो खर्चा किया गया है, क्या उस income tax deduction दे दे, यह तो bribe को भी legal बना देंगे, income tax ही bribe को legal बना देगा, bribe paid, general entry pass, bribe paid account, debit to cash and bank, हो भी सकता है ऐसा कुछ, नहीं, lawmaker ने law बनाया, implementer ने implement किया, लेकिन business owner Tara Singh तो यह बोलेगा न, यह जो खर्चा किया है, यह मैंने genuine खर्चा किया है मेरे business के लिए, पर यह allow किया जा सकता है, नहीं, it's a question mark, तो इसके लिए आते है law interpreter, law interpreter कौन होते हैं, अगर कभी भी dispute आ जाए, to resolve dispute between, बोलो न, assessi and department, assessi मतलब वो वेक्ती जो tax pay करने के लिए liable है, between assessi and department, तो बता यह दोनों के बीच में जब जब जगडा हो जाता है, assessi कह रहा है, यह मेरे business का खर्चा है, आपको deduction देना पड़ेगा, department कहता है, किसी दूसरे law को तोड़ करके मैं तुम्हें deduction दू, ना चॉलबे, एटा चॉलबे ना, सर देखे, genuinely मेरे business के लिए है, matter गया court में, imagine a court room, department, यह कोन है, Tara Singh, my lord, who, my lord, traffic signal पे, breach करके payment करके आये है, यह इसको business expenditure कही रहे है, कैसे allow कर सकता हूँ, अगर मैंने इसको allow कर दिया, हर व्यक्ति law तोड़ेगा, और law तोड़ करके profit reduce कर देगा, P&L को debit करके, P&L में खर्चा debit, profit कम, अगर मैंने इसको allow कर दिया, यह आदमी तो आज ही debit करके profit reduce कर देगा, मतलब इसको तो penalty का डरी नहीं रहेगा, यह बोलेगा penalty लगती है, लगे, income tax बचाएंगे, लगने दो penalty, कोई तकलीप नहीं है, हो गया तोटा, बाप आएं मोठा, चलने दो, यह तो सब करते रहेंगे, My Lord, इसको समझा दीचे, अगर मैं ट्रक नहीं छुडाता, तो ट्रक चलता ही नहीं, फिर काई की income tax करते हैं, अरे भाया, ट्रक में माल जाता है, और उस माल को बेच के जो income आ रही है न, उसको tax कर रहे हो तुम, कैसी गंदी अश्लील बाते कर रहे हैं, मैं जानता हूँ तुम गुड्स लेके जा रहे हो, मैं तुम्हारे बाकी के खर्चे अलाओ कर रहे हूँ, पेट्रोल, रिपेर्ज, घर्चा, पेनल्टी अलाओ नहीं करूँगा, अगर मैंने अलाओ कर दी, तो ये तो इल्लीगल हो जाएगा, मैं तो ब्राइब को प्रमोट कर रहा हूँ, मैं तो इनके लॉ तोड़ने को प्रमोट कर रहा हूँ, इनकम टैक्स किसी का घर तोड़ करके अपना घर जोड़ने ही सकता, इमोट तलमा तो पॉइंट पर पर मेरा तो बिजनस का घर चाहना सर, वो नहीं करता तो दंबा कहां से करता, बरबर, अब यहां पर आप कोई भी सिचुएशन इमाजिन करी है, किसी भी बिजनस की करी है, एक बुलेगा लीगल है, लीगल नहीं है, दूसरा बुलेगा मेरा तो घर इसी से चल रहा है, जो नहीं समझे तुम ट्रकी समझो, तुम ट्रकी समझो वो ही ठीक है, है न, वैसे समझने के लिए बहुत दूर जाने की जरूत नहीं थी यहां से, यह सामने जो सैंड्वीच बेच रहे हैं, उनकी बात करा हूँ, वो सड़क पे इल्लीगल बेच रहे हैं, कैसे गंदी बाते सोचते रहते हैं, अब आप सोचके देखिए, हर बिजनस के लिए, जो तुमने सोचा वो भी, इशू तो यही आता न, जो तुम सोच रहे हो, उसके लिए इशू तो यही आता न, एक बोलता कि बिजनस करना है, यह बोल रहा है मेरी जरूरत है बिजनस है, यह बोल रहा है बहिए, यह इल्लीगल है, अब आपके हिसाब से यह matter dispute का हुआ या नहीं, यह dispute का matter जाता है, कहाँ, सबसे पहले, आपके हिसाब से, आपने foundation में पढ़ाता है, दो लोगों के बीच में dispute हो, matter कहाँ जाता है, matter कहाँ जाता है, court, I will file a suit, income tax में ऐसा नहीं होता, income tax में पहले ITAT में जाता है, उसके भी पहले, matter जाता है, appeal में, सबसे पहले कहाँ जाता है, appeal, appeal, सबसे पहले जाता है, appeal, appeal से जाता है, ITAT, ITAT से जाता है, high court, और high court से जाता है, supreme court, sir, high court और supreme court तो हमको समझ में आ गया, दिखो, ठीक है, यह appeal और ITAT क्या होता है, appeal मतलब सबसे पहले, यह आपका deal कर रहा है, आप उसके head के पास जाते हो, CIT appeal, आप commissioner के पास जाते हो, कमिशनर को बोलते हो, आप अपने officer को समझा दो, समझा दो यह सिंगम को की जैकान चिकरे कोन है, तो आप जाते हो, उसके boss के पास जिसको कहते है, appeal, appeal to higher authority, क्या बोले जाता है बोले जल दी से, appeal to higher authority, अब आपको तो पता है, सनी बाजी नहीं कहा था, तारीक पर तारीक पर तारीक, कोर्ट इतना already busy है, वहाँ पर murder के charge, rape के issue चल रहे है, आपको लगता है, income tax का इतना छोटा matter, वहाँ पर discuss होना चाहिए, नहीं, तो high court का pressure कम करने के लिए, एक authority बनाई गई, ITAT, जिसको बोला जाता है, income tax appellate tribunal, क्या बोले जाता है, income tax, appellate tribunal, यहाँ यह matter discuss होता है, और जो यहाँ से case बनता है, जैसे supreme court ने अगर कोई law बना दिया, तो आपको नहीं लगता हो देश का कानून बन जाता है, तो ज़रूरी नहीं है, सिर्फ law maker law बनाए, जहाँ सा समझ ना, how law works, एक law maker को लगता है कि हाँ current situation के हिसाब से law बनाना चाहिए, वो law बनाते है, दूसरा, law बन तो गया, लेकिन कई बार problem समझ में आती है, implement करने पे, yes or no, कई बार problem समझ में आती है, क्या करने पे बिटा, implement करने पे, वहाँ आता है law implementer, और वो suggest करता है, sir, अगले साल एक काम करो, यह amendment कर दो, फिर कई बार, dispute होता है, तो department को समझ में आता है, यह dispute है, इस this is how law works, आपका law जो बनता है, जो amend होता है, वो इस process के थ्रू होता है, जो एक ने due process है, तब जाकर करके हर साल amendment आता है, समझ मारी वात, क्योंकि इतनी चीज़े मिलती है पूरे भारत भर में, तब जाके एक के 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 कमेंडमेंट में इसके साथ में जूडता जो कैसे करता है, clear, अब हम दूसरे वर्ड में जा रहे हैं, the next word is tax, taxes, अब हम इस वर्ड पर discussion करेंगे, जब अब जस्त discussion, taxes, मैं क्या कह रहा हूँ, आपने धरती पर एक वर्ड सुना है tax, और आपने धरती पर एक वर्ड सुना है duties, मैं तो कहता हूँ, दोनों भी सेम ही है, बोलो हाँ, is taxes and duties one and the same, is taxes and duties one and the same, if not, kindly give me your suggestion, दोनों में difference क्या है, custom duty, excise duty, but income tax, अब है अगर दो अलग अलग वर्ड है तो meaning तो कुछ होगा, आपको तो पता है, मैं average बच्चा हूँ, मेरको तो बहुत दीप में जाना है, क्या difference है तोनों में, हाँ जी, tax सब लोग पे करते है, duty को specific people पे करते है, ठीक है, और, और कोई, बरी जवा में, इधर, हाँ, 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 जी, duty सिफ services पे लगती है, तो फिर goods and services tax क्यों होना चाहिए, goods and service duties होना चाहिए, जी न, बुरो बात सही है कि नहीं है, point है कि नहीं है, point है कि नहीं, point to my lord, सुनो न, हाँ, मैं तो बोलता हूँ, दोनों से हैं, बोलो हाँ, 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 तो फिर exercise duty, वो तो manufacturing पे है, वो तो जो इंडिया में भी बनता है, उस पे भी है, मतलब कुछ और भी है, मज़ा आएगा ना समझ के, the taxes is on goods as well as services, the duty is just on goods, तो जहाँ subject matter सिर्फ goods है, वहाँ देश का कानून वर्ड यूज करता है, duties, और जहाँ subject matter goods के अलावा other elements भी है, जैसे अगर services हो गया, अब इसमें goods कहीं involved ही नहीं है, तो सरकार यहाँ पे word यूज करती है, taxes, tax is a more wider word than duty, tax is a more wider word than duty, so tax duties is on goods, जहाँ subject matter सिर्फ goods है, it is narrow concept, यह बहुत limited चीज पे लगता है, taxes is on goods and services, it is broader, तो अगर subject matter किसी चीज में सिर्फ goods नहीं रहेगा, तो वहाँ पे सरकार word use करेगी, taxes, yes, this is also collected by central government, and both are part of revenue of government, तो government इसमें कोई बहुत ज़्यादा difference नहीं करती है, कि यह duties से आ रहा है यह taxes से आ रहा है, दोनों उनके लिए same ही है, बस सरकार words use करते वक्ट बड़ी careful हो जाती है, अगर किसी चीज का subject matter ही सिर्फ goods है, तो वहाँ पे वो word use करते है, duties, और अगर subject matter goods के अलावा extra things भी है, तो फिर वो word use करते है, taxes, and इसलिए आप देखेंगे, maximum जगह पे जो word है, वो taxes है, रादर दें duties, अब duty के नाम पे सिर्फ एक चीज बचीज है, that is custom duty, क्योंकि exercise जो था वो GST में merge हो गया, तो duties के नाम पे अब सिर्फ एक चीज बचीज बती है, and that is custom duty, वो भी goods import and goods export पे है, समझ महारी ये बात, अच्छा मैं क्या बोड़ा हूँ, ठीक है sir, taxes and duties, ये तो clear हो गया sir, सर मुझे एक बात बताईए, ये भी तो बताईए, types of taxes कौन से हैं, taxes के types कौन से हैं, आपको तो पताएं sir, मैं तो average बच्च हूँ, मैंको पहले ये बताना पड़ेगा, types of taxes कौन से हैं, पीटा धरती पे दो तरह के के taxes हैं, एक है प्रत्यक्षकर और एक है अप्रत्यक्षकर, बूल कौन कौन से हैं, direct tax और indirect tax, ओ मुझे कुछ याद आ रहा है ब्रो, direct tax को कौन सी body handle करती है, और indirect tax को CBIC, Central Board of Indirect Taxes and Customs, direct tax, indirect tax, सरकार आएगी, जाएगी, CBDT वहीं रहेगा, ठीक है, permanent body के हाथ में दे दिया, अब सवाल उठा, कि सर, direct taxes जो है, और indirect taxes जो है, इनमें फरक क्या है, को और फरक बताईए, ठीक है, let us understand, लिखना मत ये पार्ट जो मैं अभी लिखा रहा हूँ, suppose, मैंने एक goods लाए, let's say, पतंग, पतंग लाई मैंने 4 रुपे की, कितने की लाई? 4 रुपे की, उस पर branding करी, labeling करी, labeling करी, सब करा, और मैंने इसको sell किया, let's say, 10 रुपे में, बरवर, बरवर, suppose, this particular item is also subject to GST, this also subject to GST, ये GST पे भी cover हो रहा है, so, let's say, 10 का 18 परसेंट, इसके उपर GST लगा, 1.8, बरवर, अब आपका total बिल कितने का हुआ? 11.8 रुपेज, ठीक है, understand करिएगा, GST is called as an indirect tax, indirect tax is collected from another person and paid to government, GST is collected from another person and paid to government, मतलब क्या, जैसे अगर आपने अभी देखा होगा, आपने class की fees भरी, class का एक amount था और उसके उपर क्या लगाया गया था? GST, right? अब यह जो GST हमने आप से collect किया, यह हम हमारे जेब में डाल सकते हैं क्या? नहीं, यह बस हम आप से collect करके, किसको देना है? सरकार को. Yes, will be handled by Yashwan sir. आप से collect करके, किसको देना है? सरकार को. So we are just means to government to collect the tax. समझ मारी बात? तो जो business owner होता है, यह सिब दूसरों से collect कर रहा, collect करके किसको दे रहा है? सरकार को. Sir, आपने collect किया, पे नहीं किया तो? हमको आप पर भरोसा नहीं है, हम हमारा दी देंगे. सरकार को तुम पर भरोसा था, इसलिए तो हमको देना, responsibility. मैं आपको बताता हूँ, बच्चा आता है, बच्चा बलता है, Sir, सुनो ना, आप cash में payment लेलो, GST आटा दो ना, में को नहीं pay करना, हम बलता है, यह option है नहीं, तेरे एक को ऐसा करूँगा, मेरे उपर अगर raid पड़ गई, गल्ती से, तो मेरी तो, assessment लग जाएगी, मेरी क्या लग जाएगी, assessment लग जाएगी, Sir, आप तो छूड जाओगे, मेरे तो पूरे assessment लग जाएगे ना, right, so, अब, technically, यह जो पैसा है, इसको हम कहते हैं, IDT, indirect taxes, collected from another person and paid to government, अब आप मुझे बताएगे, मेरे income का जो tax है, पैने आप मुझे यह बता सकते हैं, मेरी income कितनी है, is 10 rupees my income, 4 rupees my income, 6 rupees my income, none of the above, 6 rupees is my income, यह जो 6 rupees है, इस पे आप क्या देते हो, income tax, so, income tax is a personal tax, खुद की income पे देना होता है, indirect taxes collected from another person and paid to government, समझ मारी वाद, तो सरकार को क्या 6 plus 1.8, 7.8 rupees मिले, कुछ भी, यह 1.8 तो सरकार को confirm मिला, लेकिन यह 6 rupees मेरी income है, इस income पे एक percentage आएगा, उसको हम कहेंगे, income tax, समझ मारी वाद, so, वापस से बताएगे, what is the basic difference between DT and IDT, indirect tax is collected from another person and paid to government, direct taxes is paid on personal income, are you hitting it, तो क्या मैं ऐसा भी कह सकता हू, direct tax is a personal tax, whereas indirect tax is a impersonal tax, अगर ही करोगे इस बात को, तो यह बड़ी हो कि MCQ बन रही है, आओ, जल्दी बनाओ, direct tax is a personal tax, indirect tax is a impersonal tax, यह पहला पोप没有 मुझे, पार्सस्ट दूसरा, another person and paid to government, it is collected from another person and paid to government, it is progressive in nature, it is progressive in nature, it is regressive in nature, confirm MCQ में है यह, it is progressive in nature, it is regressive in nature, चलो इतनी English तो तो तुमको आती होगी, progressive क्या है, regressive क्या है, तो मैं आजूम करता हूँ, तीसरा point तुम्हें समझ गया, बुलो हाँ, बरवर ना, इतनी English तो तुम सबको आता ही होगा, progressive क्या है, regressive क्या है, तो मैं यह समझता हूँ, तुमको आ गया, चलो बढ़ते हैं आगे, बरवर ना, तुमको अगर 399 marks भी आए ना foundation में, तो DT की class में तुम हो average, तुमको आए है 200, और इसी assumption से पढ़ने का, चलो, let us start, पूछने का मेरसे, सर क्या है इसका meaning, पूछो ना क्या है, प्यार से पूछो, हाँ, क्या है, प्रोग्रेसिव का मतलब होता है, higher the income, higher the tax, जैसे जैसे income बढ़ेगी, वैसे वैसे tax बढ़ेगा, so the higher the income, higher the tax, so understand करिएगा, understand करिएगा, yes or no, ये लड़की की income पाँच करोड रुपए है, और मेरी सिर्फ पाँच लाग रुपए है, who will pay tax higher, the girl will pay tax higher, yes, that is called as progressive basis, जिसकी income जादा, he or she needs to pay higher, yes or no, so higher the income, higher the tax is called as progressive basis, to understand कीजे, दो वेक्ति है, एक वेक्ति है, जो कमा ही नहीं रहा है, और एक वेक्ति है, जो कमा रहा है, who is subject to tax, the one who is earning, yes or no, yes, it is called as progressive taxation, and as the income increase, the tax will increase, and it is but obvious, yes or no, मान लीजे, मान लीजे, ये बच्ची, ये बच्ची CA बन गई, पहला package नव लाख रुपए, आप सबको पता हो नियों पता हो, आपको package ही पहला 9 लाग का मिलता है, 9 लाग के नीचे अगर कोई आता है, institute उसको accept भी नहीं करता, if you don't know, sir, 5 लाग गई जामाने, चिल्लर के लिए ने मने हो तुम लोग, 5 लाग को चिल्लर, जो बोल रहा हो सुन लो, experience के साथ बोल रहा हो, attempt लगा के, ठीक है, अब इस बच्ची को मिले 9 लाग रुपीज, पहली पहली बार, you know, साथे तीन साल की भुक्मरी गरीबी के बाद, दिन, रात, संडे, मंडे, बर्थड़े गवाने के बाद, इसको 9 लाग रुपे मिले, ठीक है, तो इस 9 लाग लेकर जाही रही थी, इतने में एओ आया, कौन आया, एओ, एओ आकर किमलता, ओ मैडम, शृ, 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 लाव, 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 ला इसा क्या कर रहा भाया? This is the first time I'm earning, no? Madam, देखिये, income tax first time or second time वालों को differentiate नहीं करता, आपका एक बार है या कई बार है? देना तो आपको पड़ेगा भाया मैं तो आपकी daily customer होना भाया अरे पहली बार registration करा या दिदिया आपने देखिये, माम देना तो पड़ेगा मुझसे क्यों? उदर अम्मानी जी इतना कमारे उंसे लोना दटनबीर कपूस इतना कमारे उंसे लोना विजू से कमारे उंसे लोना उनको भी छोड़ा नहीं हमने पर आपको भी देना पड़ेगा understand पर एक बात समान जाए है अम्मानी जी जो कमारे है और ये जो कमारी है इस देरे दिफरेंश तो विल बी पेंग हायर टक्स अगर आप देखेंगे अगर ये बहुत रिच फैमिली से आरहा है और ये उत्ति रिच फैमिली से नहीं भी आरहा है तो दूनों का GST rate सेम है समझ महीं बात तो GST that is regressive taxation कभी भी difference create नहीं करता आपके income के basis पे It is common to all So regressive का मतलब क्या होता है Regressive का मतलब होता है Common to all आप एक goods लो तो भी उतना ही tax लगेगा पचास goods लो तो भी उतना ही tax लगेगा समझ महारी ही बात ये differ नहीं होगा कि भी आपने एक ball लिया cricket खेलने के लिए आपने एक ball लिया और आपने दो ball लिये तो इसमें difference नहीं होगा, it will remain same higher the income higher the tax देखो तुम लोग में को बिगाड रहे हो हाँ बात में तुम ही में को बोलोगे कि आपने हमें बिगाडा है higher the income, higher the tax so DT progressive basis पे होता है IDT regressive basis पे होता है clear है? बहुत clearly understand हुआ दोनों के बीश का difference अच्छा, एक minute सुनो, direct tax के examples बताओ sir all deep में जाओ, direct tax के examples बताओ, क्या आपको पता है direct tax के example, पहला है income tax जिसको हम direct tax भी कहते हैं, यह तो हमको पढ़ना ही है क्या आपको पता है, एक wealth tax भी था wealth tax था अब क्या हो चुका है abolish अब क्या हो चुका है abolish, यह wealth tax क्या था बड़ा अजीब गरीब tax था सर भारत के अंदर में पुचा हो कैसे यह भाई नाम कहते रहा निले, निले पहले income कमाएं तो इसको income tax देना होता था wealth tax क्या था एक छोट में समझाना हो आपको इसको income tax देना होता था फिर इस wealth से इसने क्या कर दिया building बना दिया, गाड़ी ले ली, yacht ले लिया येस, जमीन खरीद ली अब इसके पास wealth आ गई अगर ये wealth बीस लाग के उपर की थी तो इसको wealth tax भी देना था ये आदमी बोलता था ये क्या justice है income tax तो भरा ना, उसी income से wealth बनाई सरका, wealth है ना you have two houses लोगों के पास एक नहीं है, दो tax और मेरी के गलती है उसमें सबका साथ, सबका भी कास तो ये technically double taxation था 2017 में अरुन जेटली सर ने इसको abolish कर दिया, बोले ये गलत है आदमी कमाता है इसलिए कि वो wealth बनाए और wealth बना रहा है तो तुमने उस पर भी tax लगा दिया क्या आप जानते हैं income tax में मरने पे भी tax था don't tell me you don't know मरने वाले को तो छोड़ दो हाँ एक duty था, आप अपने दादा जी से पूछेंगे ना तो उनको ये याद रहेगा इसको कहा जाता था, estate duty estate duty estate duty, आप अपने दादा जी से पूछेंगे उनको ये जरूर याद रहेगा, ये भी abolish किया तो as of not, duty के अंदर में सिर्फ income tax ही है जो वर्क कर रहा है अब या, estate duty क्या था इसके बारे में भी तुम जानना तो चाहो गई बोलो हाँ क्योंकि अपना motor clear है पड़ो तो हद कर दो जाओ तो एकदम deep में जाओ कि भाई कुछी ने सिफ पूछने का पंपाचो पंट बताए तो मरने पे tax क्या था जरा समझी है अब ये निले ना अब ये निले ने income कमाई पहले वो income tax देता था फिर इसने wealth बनाई कि भाई मेरे बच्चों के लिए मेरे जो 15-20 बच्चे रहेंगे उनके लिए वो इस पर wealth tax देता था बरबर या अब suppose निले बोला मेको स्वर्ग में जाना है वो निकल गया अब inheritance में property इसके बच्चे के पास जाती थी उदे के पास निले का बच्चा उदे अब inheritance में ये property किसके पास जाती थी उदे उदे विचा रहा है अपने डाड को याद करके इधर रो रहा है इंकम tax department वाले आते थे उदे आमें पता है निले बहुत अच्छा आमी था but you need to pay tax किस बात का अब किस बात का tax देखो inheritance में जो तुम्हे property मिली है ये तो तुम्हे unnatural gain हुआ estate मिली estate पे duty अरे मेर बापने बरा न जीते जी income tax भरा well tax बता मेरी का गल्ती हो मेरे को देखी गया गल्ती तेरी नहीं है तुम्हें अपने आपको गल्ती मत समझ आरे मेरा वैसा बने भी नहीं पर estate तो तेरको मिली ना बेटा you are subject to tax मतलब आदमी मरता था अपनी estate किसी को देखे जाता था उस पर estate duty लगा देते थे इसको भी cancel किया गया I hope आप दोनों समझे wealth tax और estate duty क्यू cancel हुआ rather than just समझो कि cancel हुआ समझ में आई बात because it was a draconian tax same चीज के उपर आप multiple time अलग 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 नाम से लगा रहे हो नाम बदलने से काम थोड़ीन बदलता है IDT IDT की example क्या है पहले बहुत सारे थे अब दो ये GST and custom ये श्वन सर बता देंगे आपको आगे चलके है so as of now we are dealing only in income tax when it comes to direct taxes which is handled by who handled by who CBDT clear है मालिक so चलो क्या मेरे बच्चे को clear है दोनों के example हाँ तो हम कौन से word में थे tax, tax में पहली चीज पढ़ी tax और duty नाम के word के बीच में फरक्स क्या है, दूसरी चीज पढ़ी direct tax और indirect tax क्या होता है, अब तीसरी चीज तीसरी चीज सर component of tax sir क्या tax में सिर्फ tax collect होता है component of tax, sir क्या tax में सिर्फ tax collect होता है well, the answer is no tax में सिर्फ tax collect नहीं होता क्या tax में सिर्फ tax collect होता है well, the answer is no tax में सिर्फ tax collect नहीं होता tax में में तीन चीज़े होता है ध्यान से समझना, आज बहुत अच्छे सा समझा रहा हूँ, tax calculation में काम आएगा everyone, एक होता है tax, दूसरा होता है सर्चार्ज और तीसरा होता है CESS spelling है C-E-S-S है न? कुछ अलग मत बुलना चालू कर दे habit case आपसे tax में तीन चीज़े होती है tax में हम सिर्फ tax नहीं लेते tax में तीन चीज़े होती है tax, surcharge and CESS ठीक है? so आओ, understand what is tax, यह तो हम पहले देख रहे है direct tax और indirect tax, this is a obligation to be made to government yes or no, tax is a obligation to be made to given to government, obligation to pay to government this is tax अच्छ जो tax लगता है आपके हिसाब से पूरी income tax में चल जाती है यह percentage of income is subject to tax अब percentage of income is subject to tax अब यह हम इस पर discussion नहीं कर रहे है कौन सी income taxable है कौन सी नहीं सब आएगा मैं little slow हूँ पर deep तक के जाता हूँ सब्जेक्ट सिखाने में ठीक है प्लीज मत बिगड़ो मेरी बात सुनो और जित्ते बच्चे ओनलाइन बैठे हैं यह छोटे छोटे वीडियो क्लिप निकालके प्लीज यूट्यूब पर डालना बंद करो में मैं मैं प्ली बहुत वाइरल हूँ मेरको नहीं चाहbones है, और वाइरल पिछ्ले बार आउस बहुआ था पिछले बार का अम शिबZA पिछले बार का नाम पर्शियन बच्ट था हां तो पिछले बार ऐसा हुआ था कि उसमें का एक वीडियो कुछ अच्छे ही वाइरल हो गया तो तनमे भटने भी डाल दिया तो वह अलग अलग गेम हो गया मेरे को खुद को नहीं समझ मैं तो प्लीज ऐसा कुछ भी ना करें यस क्या है यह जो वाइरल कंटेंट है मेरे घरवाले भी देखते हैं तो इधर कुछ नहीं होता इधर तुमको सबको मजा आता उधर से मेरे को फोन आता यह लेक्चर में यह सब बोलना पड़ता है क्या अब उनको कौन समझा है समझता ही यह यह बच्चो को अब बच्चा जीस बारे में दिन रात सोच रहा है स्वरी रात दिन सोच रहा है obligation to pay government it is a percentage of income which is subject to tax अब मैं आता हूँ दूसरी चीज़ समझाने के लिए अच्छा आपको अगर याद हो चलो interlinking करते हैं is tax divided between center and state divided in center and state and it is kept in CFI bracket में लिको CFI is Consolidated Fund of India CFI is Consolidated Consolidated Fund of India सरी Consolidated Fund of India क्या होता है जैसे हम कोई bank account बनाते हैं भारत सरकार जितना भी taxes और duties collect करती है इसको RBI के पास ए Consolidated Fund of India में रखती है RBI के supervision में Consolidated Fund of India में रखती है तो भारत सरकार जितना भी revenue collect कर रही है in the name of duties, taxes, etc यह सब एक जगह जाता है the Consolidated जितने जगह से आ रहा है fund of who? Prime Minister India to be utilized for India समझमारी बात so center और state के बीच में divide किया जाता है और इसे रखा कहां जाता है तो जैसे सरकार ने collect किया इसको CFI में डाल दिया CFI के बाद President decide करता है इसको distribute किसको कित्ता करना है समझमें आई यह बात तो Consolidated Fund is nothing but an account which is maintained under the supervision of RBI clear है? अब आते हम दूसरे concept के उपर surcharge अगर यह surcharge क्या है और इसके पीचे की एक जबरदस history भी बताता हूँ जो बड़ी काम की है surcharge का मतलब होता है additional levy surcharge का मतलब क्या होता है additional levy अब यह additional levy का मतलब क्या है additional levy का मतलब यह है के जो लोग extra कमा रहे है उनसे थोड़ा सा extra collect किया जाता है in the name of surcharge in the name of surcharge के भीया additional levy तुमने अगर एक limit के उपर कमाया तुमने अगर एक limit के उपर कमाया तो तुमको थोड़ा extra देना पड़ेगा because you are earning high yes तो जो HNIs होते हैं जादा कमा रहे है यह surcharge पे करते हैं अभी जैसे कि अप समझ लीजे Abhishek Sir ठीक है अभी एक share था last time ही he earned 90 lakh rupees in that share अभी था 5 star gar के एक share था he legit earned 90 lakhs अभी इसमे 90 lakh rupees उसने कमाया एक आम आदमी मेरे जैसा कमा सकता है क्या no ठीक है तो आम आदमी अपन लोगों की जैसे कमा सकता है क्या नहीं या वो उनने कमाया 90 lakh जो उनने कमाया सरकार कहती है अगर कोई 50 lakh से उपर कमा रहा है एक करोड से उपर कमा रहा है दो करोड से उपर कमा रहा है मैं income की बात कर रहा हूं receipt की नहीं मैं 10 रुपे की बात नहीं कर रहा, 6 रुपे वाली बात कर रहा हूँ कि अगर कोई income ज्यादा कमा रहा है, after all its expenses तो उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा देना पड़ेगा क्यों? क्योंकि हमारे मोदी जी ने कहा था मैं अमीरों से लूँगा और गरीबों को दूँगा तो अमीर उस ताइम समझ नहीं पाए कि मोदी जी कह क्या रहे है अमीर उस ताइम समझ नहीं पाए मोदी जी कह क्या रहे है उनने का था भाई और बेनो, मैं अमीरों से लूँगा, गरीबों को दूँगा अब लोग समझ ही नहीं पाए उस ते मोदी जी क्या क्या रहे है बाद में जब income tax पढ़ा उनको समझ में है कि उनके सर चार्ज हो गया है उनका क्या हो गया है सर चार्ज हो गया है मतलब टैक्स तो देना ही देना है टैक्स के अलावा एक और additional percentage देना है this is called as surcharge yes अब बताता हूँ मैं आपको क्या game किया मैं आपको समझाता हूँ थोड़ा सा history समझ यह DT में समझ नहीं पड़ता है 2014 आपकी बार 2014 में मोदी जी ने slogan लगा दिया कि भाईया मैं अमेरियों से लूँगा गरीबों को दूँगा लोगों को समझ नहीं है क्या किया फिर income tax में उन्होंने क्या किया slab rate सेम रखे tax rate सेम रखे और सिफ surcharge को बढ़ा दिया क्या game खेला जरा देखना income tax के rate सेम रखे और surcharge को बढ़ा दिया अब पूछो मोदी जी ने ऐसा किया क्यूं क्यूं क्यूंकि tax जो होता है न बिटा वो center और state में divide होता है सरचाज सिर्फ center के पास रहता है तो आज जो आप इतनी scheme देख रहे हो जिसमें बाक काईदा सिर्फ मोदी जी प्रमोट हो रहे हैं इतना fantastic दिमाग लगाया बोला पैसा सिर्फ center के पास रहेगा किसी स्टेट का दखलना जी नहीं चाहिए तब जाकर के clean ganga project स्वच्छ भारत अभियान एट्सेटर एट्सेटर के लिए आवाना समझ मही बात so fantastic brain उन्होंने ये किया ही नहीं कि भीया मैं state में divide करूँगा नहीं तो हर state आकर के क्या करेगा पैसा मांगेंगा और मुफ्त की रेवड़ी बातेगा चाहिए नहीं पैसा center के पास रहेगा हमारे दिमाग में कुछ scheme है हम scheme चलाएंगे तो आज जो आप इतनी scheme देख रहे हो ये अलग-अलग जगा फिर इतने अलग-अलग जगा infrastructure projects built हो रहे हैं ये सब कहां से आ रहा है surcharge are you getting the point so what is surcharge surcharge is an additional levy it is collected if income exceed a limit तो आपकी income अगर एक limit के ऊपर चल जाए तो हमको सर्चाज देना पड़ता है it is only kept by union it is only kept by union and it is a part of CFI पैसा ये भी CFI में जातेगा पैसा ये भी कहां जाएगा CFI में जाएगा पर जितना surcharge के नाम से collect हो रहा है उतना सरकार के पास ही रहेगा वो divide नहीं हो सकता sir ऐसा कहां लिखा है और surcharge लागने का power कहां से आया article number 270 article number 270 to the Indian constitution पर देता है कि tax के उपर आप क्या लगाओ surcharge आप पुछोगे नाए sir हमको भरोसानी आप बताओ कहां लिखा है वा साब लो तुम्हारे लिए कुछ भी article number 271 मैंने 270 लिखा है article number 271 चलो देखिए क्या लिखा है मैं साथ पढ़ी है पार्लेमेंट में एट एनी टाइम इंक्रीज एनी डूटीज और टैक्सेज by way of a sarcharch for the purpose of union समझ मारी वाद तो यह जो पैसा ही यह सिर्फ और सिर्फ कौन रखता है union yes and proceeds shall form part of consolidated fund of India तो इससे जो पैसा आएगा वो consolidated fund of India का ही part है सर पर फिर वो bifurcate कैसे करते होंगे कि कितना tax का है कितना sarcharch दोनों अलग-अलग column में भरते हो जिससे वो automatically system bifurcate करता है यह समझ में आया सभी को हायन ना सहाब बहुत बढ़िया शलो so come on revise with me, सबसे पहले क्या था बटा tax, obligation to pay, it is a percentage of income, it is divided between center and state, रखा कहा जाता है CFI, फिर आता है sarcharch, sarcharch is an additional levy, extra लगाने का power power कहां से आया, article number 271 से आपको यह power आया, रखता कौन है सिर्फ, union लेकिन लगेगा तभी जब income एक limit से उपर जाती है, आपके आपको भी बहुत सवाल आएंगे कि सर, income कि इस limit के ऊपर गई तो sarcharch लगता है, मैंने आपसे क्या कहा रूप जाओ, सबर करो, पहले base clear करो, फिर आगे का सब सम्झाओंगा कि कब लगता है, क्या लगता है इसके ऊपर more than 20 problem solve करोगे तो, फिर तीसरा आता है CES, जिसको आज बोला जाता है, today called as HEC that is health and education CES आज CES को income tax में बोला जाता है, health and education CES, बरवर इसको क्या बोला जाता है, health and education CES HEC, short form हम पूरे income tax में इसका short form ही use करेंगे HEC which is also allowed, ठीक है, HEC, अब यह CES क्या होता है, CES is also an additional levy, लेकिन यह सिर्फ specific purpose के लिए पूरा किया जाता है, मतलब, सरकार ने क्या किया है, एक emergency reserve नाम की चीज़ बनाई है, जिसको यह लोग CES कहते हैं, wherein इसमें जितना पैसा collect होगा, वह सिर्फ और सिर्फ specific purpose के लिए use होगा, वह सिर्फ और सिर्फ specific purpose के लिए use होगा, 2015 में जब पहली बार, you know, मोदेजी आये, 14-15 के अंदर में इन्होंने बोला कि यह हमारी सारकार की दो priority है, पहली priority है स्वास्त, और दूसरा priority है education, तो इसलिए इसको collect किया गया health and education से, मैं आज आपको बताओं, यह पैसा कहां use हो रहा है, आपने concept सुना होगा, सर्वसिक्षा अभियान, midday meal scheme, जिसके अंदर में underprivileged बच्चों को क्या किया जाता है, education और meals provide किया जाते है, इसका पैसा कहां से आ रहा है, HEC दूसरी बात, आपने COVID के दौरान टोचन लगाए दो, yes, बहुत सारे लोगों को paid vaccination मिला, illegally, but maximum लोगों को जो यह vaccination था, यह free था, लेकिन यह vaccination खरीदा तो है न हम लोगों ने, किस से Serum Institute से, yes or no, Puna वाला group, सरकार ने Puna वाला group को पैसे तो दियोंगे, पैसे आये कहां से, इतने लोगों को vaccine लगाने के लिए, SES, इतने सालों से health and education के उपर क्या किया जा रहा है, खर्चा किया जा रहा है, उसको collect किया जाता है in the form of SES, लेकिन क्या आप जानते हैं, यह SES का पैसा can be used only for specific purpose, देख, tax का पैसा तु infrastructure में लगा दे, कोई तकलिफ नहीं है, SES से आने वाला पैसा, सिर्फ health और education में ही लगा पाएगी सरकार, सिर्फ health और education के लिए ही use हो पाएगा, it is collected as a percentage of tax, tax का एक percentage SES होता है, tax का एक percentage, क्या होता है, अबड़ा says, and it is also the part of CFI, ये भी consolidated fund of India का पालत है, ये भी consolidated fund of India का पालत है, is that done? चलो, RE-WISE, सर हम कहा है, हम दूसरे word पे है, tax, मैं सिर्फ tax word को खोले जा रहा हूं, कि भाई, tax और duty के बीच में फरक क्या है, tax के type कित्ते होते है, क्या tax में सिर्फ tax होता है, या tax के अलावा भी और कुछ collect होता है, तो tax में किती चीज़ collect होती बीटा? तीन, बोलो कौन सी? Tax, Surcharge, CES, ये तीनों को मिलाके बोला जाता है Tax, समझमारी बात, तो income tax में सिर्फ tax नहीं है, ब्रो, Tax, Surcharge, CES, पर Surcharge हर case में applicable होने वाला? पर CES हर case में applicable होगा, मतलब, Surcharge तभी लगता है, when the income exceeds a prescribed limit, CES लगेगा ही लगेगा, हर case में, So if there is one Rs. tax, there will also be HEC, समझमारी बात, there will also be HEC, तो अगर आपको tax calculation करने बोला, तो क्या मेरा बच्चा सिर्फ tax निकालेगा? या applicable Surcharge if any, and HEC भी निकालेगा? Both, yes or no? Surcharge तभी when income exceeds the prescribed limit, HEC तो लगाना ही लगाना है, clear है Malik? हाँ, कहां है हम दूसरे वर्ड पर? Sir, आपको एक बात पता है? Foundation में न, इतने में unit खतम होता था? एक keyword को कोदे जा रहे हो, चलो, हाँ, तो खतम हो गया न, आपसे? आईए sir, देखते हैं, आपके notes में देखिए, सबसे पहले tax and duty दिख रहा है, have we done this? Yes, फिर sir, charge and says दिख रहा है, have we done this? फिर direct and indirect tax दिख रहा है, have we done this? शांदार, आओ बटे! अब हमने दूसरा वर्ड कतम किया tax, तो पहला वर्ड पढ़ा हमने act, act के बाद पढ़ा tax, अब मैं तीसरा वर्ड पढ़ाने जा रहा हूं आप सबको, 1961 रुको जा, कितने अमार कहा है, जब तक तोडेंगे नहीं छोडेंगे नहीं सरीक बात बताओ, मतलब यह बच्पन से चल रहा है यह सर अमार साथ, foundation से चल रहा है, उटा करके 1872 का लग पढ़ा दिया, 1932 का लग पढ़ा दिया, अपै जब हम धर्थी पे थे नहीं तब के लग क्यों पढ़ा रहे हो? I guess आप सब 2000 के बाद वाली category में है, yes or no, right, the beautiful years, the golden eras, ठीक है, हम 90s वाले, हमारा अलग रुबाब है थोड़ा, हमने सदी बदलते देखा है, सर तो, मतलब, दो साल पुरानी में शटनी बेंता, दो साल पुरानी में गाड़ी नी चलाता, दो साल पुरानी, 1961 का law, 2023 में पढ़ा रहे हो, क्या logic है, law नहीं बदलता बेटा, law में सिर्फ amendment आते हैं, technically, income tax हर साल अपने आपको पूरा अप्ग्रेड कर देता है, और इसके अंदर में क्या आते हैं, amendments, इसके अंदर में क्या आते हैं, amendments कहां से आते हैं, budget, हर साल क्या आता है बेटा, budget, तो आईए, अब 1961 का law, हम अभी पढ़ रहे है, उसके पीछे का logic क्या है बोलो बेटा, budget, आईए अब आपको समझाते हैं, budget क्या होता है, जिन्नेगी में पहली बार समझो, क्यों फरवरी में, हर CA, professionals, आपके डाड, TV को stick होते हैं, budget, जी, tax के साथ ही collect होता है, along with the tax, मतलब जोब आप tax calculate करते हो, उसी के साथ आप says भी pay करते हो, next is budget, हाँ जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, what is budget, foundation में तुमने पढ़ा है, what is budget, is budget an estimate, about future outflow, or is budget is an estimate about future in-flow and future outflow, yes or no, right, अच्छा, अब हम कौन से budget की बात करेे, क्या हम जू normal budget बनता है, उसकी बात कर रहे, है या हम बात कर रहे हैं Finance Budget की है या हम बात कर है Finance Budget की है Vadcare फानान स मुठ्रहें सॐपान सार्जट हर साल अना होतक। बिजट क्या लेका लेक्रा May elis promises बजलिक अमेंत्मेंट्मेंट्ट्स अब यह जोमेंडमेंड्मेंट्मेंत्स हो यह amendments की applicability होती है, ध्याहन सा सुलना, budget के दो टाइप होते हैं, there are two types, एक होता है, final budget, दूसरा होता है, interim budget, बात समझना, सर, budget कब आता है, budget आता है, बेटा, every year, on 1st Feb, हर साल 1st Feb को आपका budget आता है, it is presented by, बुलो, finance minister, it is presented by, finance minister, सर, budget कौन से act के हिसाब से बनता है, anyone, budget कौन से act के हिसाब से बनता है, anyone, हाँ, हाँ, बुलो, बुलो, अरे गलत रहेगा, चलेगा, यार, कोई तकलीफ निया, बुलो तो सरी, FRBM Act, income tax act, sir, the budget is prepared as per, FRBM Act, fiscal responsibility and budget management act, बहुत सारे बच्चों को लगता हिसाब से बनता है, बनता है, गलत है, the budget is prepared as per, it is prepared as per FRBM Act, FRBM, Fiscal Responsibility and Budget Management Act 2003, latest updated, so, budget is prepared as per, fiscal responsibility and budget management act, 2003, yes, तुचलो, जल्दी से बताओ, budget कौन से साल में आता है, हर साल आता है, कितने तारीख को आता है, 1st Feb, को ही आएगा, sir, ये date chain नहीं होती, नहीं होती, 1st Feb, को ही budget आता है, कौन प्रेजेंट करता है, finance, prepare कौन से act के हिसाब से होता है, FRBM, FRBM का full form क्या है, Fiscal Responsibility and Budget Management Act, क्या आप जानते हैं, CA final के बाद, Tech Mahindra ने इसको अपने interview question में, दो बार पूछा है, budget is prepared as per which act, Tom Tom ने एक बार पूछा है, budget is prepared as per which act, समझवारी बात, interview question नहीं है, अच्छा, budget दो प्रकार के बनते बैटा, एक है final budget, दूसरा है interim budget, budget किते प्रकार के है, दो, एक है final budget, दूसरा कौन सा है, interim budget, अब interim budget कब आता है, interim budget आता है, in the year of election, in the year of election, election के साल आपको interim budget देखने को मिलता है, so technically, in the year of election, there are two budget, एक budget आता है, First Budget आता है, Interim Budget यह जो Intrim budget होता है, यह February में ही आजाता है पर अगर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे, यह जो Intrim budget होता है, यह 1st February को यह आ जाता है, ठीक है, थोड़ा और जूम करूँ, इता हुआ ठीक है बिटास, अभी को देख रहा है तो जो इंटरिम बजट है, बजट के साल में दो, अभी जैसे मैं आपको बताऊं, I guess अगले साल इलेक्षन है, तो 2024 में आपको देखना दो बजट देखने को मलेंगे, एक होगा जो फरवरी में ही आ जाएगा, clear है, तो जो existing government है, NDA government, right, मोधी सरकार, यह अपने करतव्य के हि बजट लेके आ जाएगी, पर इस बजट को कहा जाएगा, interim budget, फिर आपको अगर पता हो, तो मार्च से election चालो होते हैं, जो जून एंड तक खतम होते हैं, हर state में, yes, अब फिर जो भी नई सरकार बनेगी, for example, या तो existing government repeat होगी, या तो new government आएगी, as the case में भी, तो जो भी न कहीं, July या August में आता है, depending upon the time, जब भी उसके बाद में new government अपना पहला session लेके आएगी, तब final budget, याने technically, interim budget कब से कब तक के चल रहा है, फरवरी से, जब तक नया नहीं चल जाता, June, July तक के चल रहा है, और फिर जो final budget आ रहा है, वो July से लेकर के कब तक चलता है, अगले March, स as well as final, final budget आपको कब मिलता है, every year on 1st April, sorry, 1st February, every year on 1st February, फिर election जैसी खतम हुआ, इसके आगे हर 4 साल, सिर्फ एक ही budget आने वाला है, that is final budget, एक फरवरी को आ जाएगा, जो भी नए finance minister होंगे, वो लेके आते रहेंगे, yes or no, budget समझ मैंगे, तो हर साल, बताइए, 1961 का law आप 2023 में पढ़ रहें, क्यों, क्या technically law बदल रहा है या law, सिर्फ amend हो रहा है, amendment कहां से आते हैं, budget से, everybody, budget किते प्रगार के रहे थे, 2, 1 रहता final, दूसा रहता interim, 2023 में जो budget आया होगा, final होगा, 2024 में जो आएगा, interim and final, दो आएंगे, जो interim रहेंगा, technically वो फरवरी से जून तक वर करेगा, और जुलाई से जो भी नई सरकार अपना budget बनाएगी, वो चालू हो जाएगा, yes or no, अच्छा जी, sir, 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 budget क्या लेके आता है, budget brings amendment, amendment, amendment का मतलब क्या होता है, sir, amendment, amendment का पहले meaning समझो, amendment are the changes proposed in budget, amendment are the changes proposed in budget, तो budget के अंदर में जो भी changes proposed होते हैं, उसको हम कहते हैं कि यह amendment आया है, yes or no, sir, अगर हमें भी देखना है, कौन से website पे मिलेगा, www.unionbudget.nic.in, तो अगर आपको देखना है यह budget, तो आपको दिखता है unionbudget.nic.in की website के उपर, हर साल जो भी budget आता है, present होते ही तुरंत website पे अपलोड कर दिया जाता है, सरकार की website है, वहाँ से data निकल जाता है, पूरा का पूरा, sir, इस साल कितने amendment आये हैं, मतलब जो हमको पढ़ने हैं, 122, किते, 122, so सारे हमको पढ़ने हैं, 80, सिर्फ, हाँ मतलब 80 तो पढ़ने ही पढ़े है, वाइस से तुम के इतना हौ कर रहे हैं, तुमारे तुपड़ा सब्जेक्ट ना है, पूरा सब्जेक्टे अमेंड मेंड्मेंट है तुमारे तुम को क्या परक पढ़ रहा है, पिछले साल क्या था, है इतना रियाक्ट कर रहा है जैसे जबरदस्ती में ऐसा कुछ तो और वैसे तुमको पूरा नया पढ़ नहीं, यह सब मालूम था कि तुमको, यह सब सिफ वर्ड सुने थे तुमने आज तक क्या है, हम इसको डिसकस कर रहे है, यह सो नो, अभन चाहिए डिरेक्ली चालू बजट आएगा, बजट तिरको अमेंडमेंट लाकर के देगा, यह जो अमेंडमेंट रहेंगे, यह तरको कौन सी वेबसाइट पर मिल जाएंगे, unionbudget.nick.in ठीक है, इस पर अमेंडमेंट मिल जाएंगे, अमेंडमेंट का मतलब है, changes, बरबर है, changes सिर्प DT में होते हैं क्य changes जो आते हैं या दूनों तरफ के changes लेके आते हैं, DT में भी लाते हैं, ITT में भी लाते हैं, pen निच्चे रख दो, और सिर्फ इस fat object के तरफ ध्यान दो, कल मैंने एक सवाल छोड़ा था आपके लिए, सवाल लिपीट करो न मेरे लिए, प्लीज, और जिसको याद नहीं आर होला था, ऐसा क्यों और यह सवाल मैंने तरफ छोड़ दिया था और मैंने कहा था आज डिसकस करूँगा, और देखो आज डिसकस करूँगा, लोजीकली सम्झाओंगा और तुम बोलोगे भाई, full respect, सम्झाओंगा, वापस से सवाल रिपीट करो, act, rules, यह एक पॉइंट इ इदर, ठीक है, दिख रहा है है? दिखना ही चाहिए, यहां क्या है? act 61, rule 62, यहां क्या है, act contain provision of law, rules contain implementation of law, यह जो भी है, यह amendments से change होती है, काईसे change होते है, amendment, यह amendment रख दिया मैंने इदर, ठीक है? इदर क्या है? act rules, इदर क्या है? Act contain provision, rules contain implementation और यह जो भी Act change हो रहा है यह काई से आ रहा है? Amendment यहां तक के ठीक है? अब सुन हर साल बजट आता है हर साल बजट आता है हर साल बजट आता है, बजट एक फरवरी को आता है बजट जो होता है, वो Finance Minister प्रेजेंट करता है यह जो बजट आता है, इसके अंदर में Direct Tax के Amendment as well as Indirect Tax के Amendment आते हैं यह Amendment Finance लिए क्या आता है? यह Amendment कौन से करना है? कैसे समझेगा? यह Amendment कौन से करने है? कैसे समझेगा? तो आपको टेंशन लेने की ज़रोत नहीं है, Lawmaker, Law बनाएंगे, Law Implementary, Implement करेंगे Law Interpreter, Interpreet करेंगे तब जाके समझेगा, नया Amendment क्या करना है? कुछ भी? So, याद आरा है के दिर को Amendment कैसे पता चलेंगा? आज की दिन की शुरुवात ही वही थी हमारी कि यह Lawmaker, Law बनाता है existing situation को देखते हुए Law Implementer उसे Implement करता है कई बार जब जगड़े हो जाए, तो जगड़ों के बाद वह वह वापस communicate करते है, कि सरीए DCN हमारे फेवर में नहीं रहा, हम बड़ेट करो तो इससे आए Amendment, अब 122 Amendment आए जो IDT के Amendment है, जो IDT के Amendment है, आप्लीकेबल फ्रॉम मिडनाइट अनलेस अदर्वाइस प्रोवाइड़ तो जो इनडरेक्ट टक्स के Amendment लेके आएंगे न भाई साब, यह उसी राच से लागू हो जाएंगे, आए, like petrol prices, राद बारवजे से लागू, so changes in indirect access are generally applicable from midnight, unless otherwise specified, तो अब तक के अगर कोई और टेट नहीं दियोगी, तो यह by default है कि वो उसी राच से लागू हो जाएंगे, अगर कोई अलग रेट नहीं दियोगी, कोई तारीक अलग नहीं दियोगी यह उसी राच से लागू हो जाएंगे, clear है मालिक? DT के amendments, pen down, DT के amendments are applicable from first day of next year, वापस से सुनिए मेरी बात को, DT के amendments first day of next year से लागू होते हैं, क्योंकि पूरा income tax assessment year आने वाले साल की language में लिखा है, कुछो ऐसा क्यों? भाई, current year में तो तुम income कमाओगे न, understand, 1-4-2023 से ले करके 31st March 2024 तक के तो तो तेरी income compute होती रहेगी न, 31st March 2024 राथ 12 बजे तक के तो धन्दा करेगा वो इस साल में आएगा, तो 23 से लेके 24 तक का जो income है वो तो income calculation का होगा न, क्या राथ में बारा बजे टैक्स पे करेगा? Stop, टैक्स पे डिपार्टमेंट में होता है या डिपार्टमेंट को होता है? राथ बारा बजे ओपन रहेगा गो बैंक? नहीं, यानि आपको टेक्निकली इस साल तो सिर्फ income compute करना है, अच्छा 31st March की अकाउंट भी 31st March को final नहीं होते हैं, वो इसके बाद होते हैं, यानि उस साल की income पे टैक्स क्या आप उस साल देते हैं या अगले साल देते होंगे? मेक सेंस टू यू? वापस से सुनो, ऐसे कैसे समझा, बुल नहीं समझा, मैं वापस समझाएगा, वापस सुन, 14-2023 तेरा financial year चालू हुआ, हलो, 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 आवाज नहीं आरे ट्रिंट्रिंग, हलो, 14-2023 से तेरा financial चालू हुआ, ये तुने 12 मही ने income कमाई, 31st मार्च 2024 को तेरा year खतम हुआ, अकाउंटिंग दन हो गई क्या? अरे जो beer बार होगा, वो तो रात में 31st मार्च 2024 को रात 12 बज़े भी चालू है ना? 12 बज़े तक का जो आखरी बिल होगा, वो भी तो इस साल में जाएगा ब्रो, अभी अकाउंट शेटल हो गए, नहीं, अकाउंट शेटल भी टेक्निकल अगले साल होगे, तो इस साल में आप सिप income कमाते हो, इस पर tax अगले साल देते हो, तो जिस साल में इंकम कमाई, उसको कहा जाता है previous year, क्या कहा जाता है? जिस साल में इंकम कमाई, उसको क्या कहा जाता है? उसके आगे के year, जिस साल टैक्स पे करते हो, उसको बोलते assessment year, उसको क्या बोलते? वापस से, जिस साल इंकम कमाई हो, उसको क्या बोलते? और इस पर tax आगे के year में पे होता, उसको क्या बोलते? so क्या मैं English case line को कह दूँ, income of previous year taxable in assessment year? पिर समझ में के तुमा, बुलो नहीं समझा? income of previous year is taxable in? so whatever you will earn between 23-24, you have to pay tax between 24-25, तो आप बताईए, income tax current year की language में लिखा होना चीए या आगे के साल में लिखा होना चीए, make sense? क्योंकि income tax जो तुम पे कर रहे हो आने वाले साल में पे करना है, इसलिए पूरा income tax की जो language है, वो assessment year में लिख लिखी है, क्यों से year में लिखी है? assessment, आगे के साल में लिखी है, तो अब तु सोच के बता, act तो 61 में आ गया होगा, exactly implement कभ होगा, hence prude act 1961, rules 1962, act contain provision of law, rules contain implementation of law, logic. ब्रो, logic समझ में आया गया, अरे आया गया, how dare you, बुलो नहीं आया, आपस सम्झेंगे, तुम्हारा जानता, मेरा नहींता, मैं अपने आपको आपस सम्झा रहा हूँ, विजे सुन, हाँ, हर साल, एक अपरिल को, क्या चालू होगा, एर चालू होगा, सुनो, एक एबाओ, कल हमने एक सवाल छोड़ा था, सवाल क्या था, act 61, rule 62, ऐसा क्यों, यह सवाल इधर खड़ा है, act contain provision of law, rules contain implementation of law, यह इधर खड़ा है, हर साल changes आते, changes कैसे आते, lawmaker law बनाता, implementer उसको implement करता, तब जाके implementation में तकलीफ आती, वो बताता, law change करना है, या फिर interpretation में case आता, तब हो सम lawmaker, implementer and interpreter, तीनों मिलके लोग को amend करते, यह amendment आता, बजट से, अब बजट में जो amendment आए, वो लागू कब से होते, indirect tax के amendment उसी राथ से लागू हो जाते, लेकिन direct tax ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि पहले आप income कमाऊगे, income पे tax दोगे, तो 14 2023 से लेकर के, 31 मर्च 2024 तक के तो सिर्फ आप क्या कमाऊगे, income, अपनी income determine करोगे, books of accounts finalize करोगे, तब पता चलेगा income कितनी है, इसी साल tax पे कर दोगे, tax का पे करना है अगले साल, जो इस साल की income कमाए उस पे अगले साल, तो technically आपको क्या लगता है, income tax current year की language में लिखा है या आने वाले साल की, जिस साल income कमाया है उ इसको क्या बोलते हैं, so can I say income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, don't do just chill, income of previous year is taxable in assessment year, हाँ, तो पूरा income tax current year की language में लिखा होगा या आने वाले साल की language में लिखा होगा, या आने वाले साल की language में लिखा होगा, ये बात clear है, तो 1961 में जब पहली बार act लेके आया होगा, क्या 1961 से Act लागव हो गया होगा? Implement कब से हुआ होगा? Rules कौन से साल से आने चाहिए? Hence Act 1961, Rules 1962. भाई और बेनो! यही तो मैं तुम्हें कल समझा रहा था. Book का पहला page, पहली line फिर पड़ो. अब समझ में आएगा या लिखा क्या है? The Act came in to force on? 1st April? मेरे प्यारे भाई और बेनो! कोई अधर Act ऐसा नहीं मिलेगा? कि 2013 का 2014 में लागव हो रहा Companies Act. हमारा ऐसा ही है. लिखा 61 है, चालू 62 से होगा. समझा रही यह बात? अब आज कोई पूछे, Act 61 में आया, Rule 62 में आया, क्यों तो उसको कहना दो पूरे दिन लगते हैं समझने के लिए. आज जाना अपने इंस्टा, Facebook, Twitter, Snapchat, Bumble, सब जगा लगाना, Act 61, Rule 62. लोग पुछेंगे, क्या है, क्या डाल रहा है? C.A. ठिंग्स. 4 गंटा भी ताना पड़ता, तब समझ आता यह डिफरेंस क्या है. दिखने को एक दिखता है, सिफ एक यहर. समझने को 5 गंटा लगता, धीरे, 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 धीरे. जब एक एक वर्ड में घुस होगे, तो एंड में समझ में आता इत्ता बड़ा गेम था. कलल का. संगल वाटल का. संगल वाटल का. रुको, खतम नी होगा, इदर आया. अभी तो शुरू होगा है, बेटा. हाँ. तो आईडिटी के अमेंड मेंड कब से अपली के बले है? मालिक, फुल रिस्पेक्ट. आज जाना, अपने घर पे बताना, अपने दोस्तों को बताना, उसके आंख में आस हुआ जाएंगा, बलाभाई, रिस्पेक्ट. वो फाउंडेशन वाले कवले कवले बच्चे, ना, अभी तुम बड़े होगारे, वो फाउंडेशन के कवले वाले बच्चे, इधरा. अग 61, रूल 62. हाँ भाईया, क्या रहता? डीटी जो होता है, थोड़ा अटिटूदे ना, एंटर में आगा बाएदू. अगले साल लागू होता है, क्यों भी है ऐसा, क्यों होता, ब्रो, current year में तो तुम इंकम कमाएगा न, इस इंकम पर टैक्स अगले साल देगा, इंकम जब तक फाइनलाइज नहीं होगे, उस पर टैक्स कैसे निकलेगा, रहे? उसके आखों में आसु आजाएंगे. वो सोचना लगे हैं, तभी साला ये इंटर में है, अंदर की सचा उसको पता ही नहीं है, उसको ऐसा भार ही रहाऊँ. ये क्लिर है बोडो, चलो जल्दी से, डीटी के अमिंटमेंट्स कब से अपली के बले हैं, इसको ताइमलाइन में समझते हैं जर्णा, इसको ताइमलाइन में समझते हैं, येस, इसको जर्णा टाइमलाइन में समझते हैं, ओ ये है, सुनो, ऐसा हुआ होगा न, 1st फर्वरी 2023 को, क्या आया होगा, बोलना ब्रो, 1st फर्वरी 2023 को क्या आया होगा, बजेट, 1st April 2023, यहां से आपका law, new law क्या हो चुका है, start, 31st March 2024, यह क्या हुआ आपका, year end, अब इस year में आपने जितनी income earn करी, 24, 25 में, आप क्या pay करेंगे, taxes पे पे करेंगे, तो इस year को क्या बुला जाएगा, previous year, और इस year को क्या कहा जाएगा, we are yet to discuss previous year and assessment year, तो सिर्फ छोटा shortcut में ही लिख के रखना है इसको, तो एक, गहां के जाएगा एको. तो झार्पस स्चारा है को खे ह। जह ही हो आएगा है, लिख ΤólTo projets का सवमारे की लिख की mean में कש में हम आएगा है, झाल झाल पुलो नहीं समझा ऐसे कैसे उलो नहीं समझा देख एक फरवरी को निर्मला दीदी आई होगी बजट देक्लेर किया होगा एक एप्रिल से 31st मार्च यह तेरा फिनांचल यह जफ तू इंकम कमाएगा इंकम टैक्स निकाल सकता है क्या नहीं तो यहां तू सिर्फ इंकम अर्न करेगा टेक्निकली जो बजट तेवीस में आया टेक्निकली जो बजट का आया तेवीस वो तेवीस से लागू होना शुरू होता है लेकिन अक्च्वल इंप्लेमेंटेशन कब होगा उसका 24 जब तू टैक्स कैल्कुलेट करता रहेगा एन हेंस हेंस जिन लोगों का में 24 नवंबर 24 जून 24 अबलिक डिसेंबर 24 होगा इनके लिए फाइन्स आक्ट दो हजार चोवीस वाला काम का है या दो हजार तेवीस वाला पक्की बात क्योंकि दो हजार चोवीस में जो बजट लेके आएंगे इंट्री में फाइनल बजट वो तो कौन से साल के लिए होगा दो हजार पच्चिस के लिए होगा तो आप सभी लोग याद रखेंगे आपको फ़नांस आक्ट दो हजार तेवीस काम का है लिख के रखो तो अगर आपका गलती से में 24 नहीं हो पाता तो आपको डीटी दूबारा पढ़ने की जुरूत नहीं है हाँ पर नवंबर चोवीस भी नहीं हो पाता तो आपके हिसाब से क्या होगा DT वापस पढ़ना पढ़ जाएगा क्यों? Finance Act अब आपको याद हो तो कल मैंने एक लाइन बूली थी अगर आप नवंबर 23 वाले बच्चे और में 24 में दे रहे हैं यू अगेन हाव तो प्रिपेर DT समझमारी बात क्योंकि Finance Act ही बदल गया जिसने नवंबर 23 दिया होगा उसको बजट कौन सा लगा होगा 22 तो तुमारा अटेम्ट में 24 है जहान से सुनना तुमारा अटेम्ट में 24 है और यू नू फरवरी में बजट आ गया कोई बच्चा में को ऐसा तो मेसेज नहीं करेंग बजट बजट किते तारीक को आता है कौन प्रेजेंट करता है प्रिपेर कौन से एक्ट के हिसाब से होता है एफ एफ और बी एम इन येर अफ एलेक्शन किते बजट इंटरिम बजट एंड हर साल क्या आएगा बजट से क्या आते हैं अमेंड मेंड मेंस कहां सिप्डी इंट मैं होगे या इडी आ amendments are applicable from? DT के amendment is applicable from first day of next financial year. तो क्योंकि पूरा income tax कौन सी language में लिखा है? आने वाले. current year में तो सिभी income निकालोगा, इस income पे जो tax देंगे, वो कब देंगे? अगले साल. इसलिए पूरा income tax आने वाले साल की language में लिखा है, hence act 61 rules 62. क्योंकि act 1961 में जो budget आया होगा, उसका actual implementation तो 62 में ही हुआ होगा. 61, 62 में income कमाई होगी, इस income पे tax 62, 63 में दोगे. Everybody? Yes. जिस साल income कमाते हो, उसको क्या बोलते है? जिस साल tax पे करना, उसको क्या बोलते है? clear है, तो जो बच्चा May 24, November 24, June 24 या December 24 दे रहा है, आपको Finance Act 2020, 3 applicable है, जो 24 में दो बजट आएंगे, वो दोनों भी आपको applicable नहीं है. Sorted है, bro? तो अब हमने discuss कर लिया, अब हमने discuss, हाँ, जी, एक सवाल है, जी. हाँ, कोई problem नहीं, income computation में change नहीं होता, income computation में change नहीं आता, वो same ही रहने वाला है, हाँ, जी. हाँ, एक सवाल, अच्छा सवाल है, interim budget BJP ने दिया, suppose वही वापस repeat हो गए, आप शोर होके भी बोल सकते थे. और नया government वापस BJP आया, तो क्या वो same budget रखेंगे हैं नया budget करेंगे, यह उन पर depend करता है अब उनका five year plan क्या है आगे का, तो वो same भी रह सकता है, वो हो सकता है, बोले कि भी आपने, इसे में रखो हमको मालू में, जैसे 2019 में, उनने जो interim लाया था, वो ही final किया, उनको इत जनरल ही ऐसा होता है, मतलब आज तक इतने सालों से हम लोग भी देखते आए है, interim budget और final budget उस साल में changes नहीं लेके आते, in order to avoid maximum confusion, उनको कुछ amend करना भी है, तो अगले साल जादा amendment कर देते हो लोग, एक साल से बहुत बढ़ा फरक नहीं पड़ जाता उनको, yes or no, technically उनका play area सि yes, हाँ जी, oh oh, the income tax act 1961, कितनी चीज़े पढ़ ली बेटा, तीन, बताए 1961 का law आज पढ़ रहे हम outdated तो नहीं हो गए, हर साल क्या रहा है इसमें, sorted है bro, तो technically हर साल, act लिखा 1961 है, हमारा contract act जैसा नहीं है, हमारा हर साल update होता बोल करके, yes, okay, चलो जी, अब, मैं सभी लोगों को लेके आता हूँ, यहाँ आपका basic वाला जो part है यह खतम हुआ, अब तक क्या पढ़ रहे हैं, basic, अब आप section में जाओगे, अब आप कहां पर जाओगे, section, ठीक है, पहला section, section 298, एक में, पहला section पहला होता है, DT में ऐसा नहीं होता, DT में पहला section 298 होता है, मतलब सरेंड वाला, हाँ, बताये, CBDT और CBIC बनाया गया था, why they have made CBDT and CBIC? They are permanent body, if you are making a body, if you are making a body, don't you think you have to delegate the power that whenever you feel correct, for implementation of law, you take your own calls, yes or no, अगर किसी को, भाई किसी को अधिकार दे रहे हो, तो उसको power भी तो देना पड़ेगा, तो ऐसे case में, section 298 इंसर्ट किया income tax में, कौन सा इंसर्ट किया, बूलो जल्दी से, 298, और section 298 इंसर्ट करके बूला, if any difficulty arise in giving the effect to the provision of this act, central government may by general or special power do anything not inconsistent with the provision, which appears to be necessary or expedient for removing the difficulty, 298 में सिर्फ पावर दिया, कहा, अब हम पावर CBDT को देते है, आगे चलके implementation में किसी भी तरेके का तकलीफ आता है, इसको deal कौन करते बैठेगा, CBDT, clear है मालिक, Central Government ने यह पावर अपने हाथ में दे दिया, general order निकालो, special order निकालो और यह clear करते बैठेगा, अब आते हैं पहले section पे, section number 1, अब जरह देखें यह भी हुआ क्या हमारा, भाई, बजट किते प्रकार के होते है, 2, final and interim, every year and in the year of election, clear है, direct tax के amendment, first day of next year, indirect tax के amendment, midnight, एक फर्वरी को दीदी बजट लेके आएगी, एक अपरिल से यह implement होना शुरू हो जाएगा, और tax is payable in the assessment year, यह AYPY लिखावा दिख रहा है मालिक सबको, चलो, अब आते हैं section number 1 पे, बताईए, section number 1 किसी भी act का होता है, short title, extend and commencement, क्या होता है बोलो जल्दी से, short title, extend and commencement, अब आप इसको पू whole of India, इस बारे में सबको जानकारी है, अच्छा, act तो 1961 से आगया, implement कब से होगा, एक एक वर्ड समझ में आ रहा है, किते section है, किते schedule है, short day sir, यह हो गया आपका section number 1, जो हम almost खतम कर चुकी है, चलिये, register में यह नहीं लिखना, इन्होंने कहा, whole of India, यह इंडिया मतलब कल हमने discuss किया था बिटा, इंडिया extend up to, clear है, तो सरह यह देखिये, इंडिया का कोस्ट, इंडिया कहां तक extend कर रहा है बिटा, 200 nautical miles, सरह समझ लिजे, क्या पानी के अंदर का भी पार्ट कवर है, पानी पे का भी पार्ट कवर है, अभाव दे सीबेस भी कवर है, yes, so anything within this 200 nautical miles is a part of India, sir what if, if the other country is also sharing the waterways, जैसे अभी श्री लंका और इंडिया, इनका 12 km तो दोनों का common ही हो जाएगा, दोनों country mutually decide करती है, इसके लिए एक agreement बनता है, called as DTAA, clear है मालिक, okay, sir, एक nautical mile कितना होता है, यह जो Nm है, यह nanometer है क्या, नहीं, इसको बोलते है nautical mile, इसको क्या बोलते है बेटा, nautical mile, one nautical mile is equal to 1.843 km, one nautical mile is equal to 1.843 km, और यह एक imaginary line है, एक ऐसी line है, imaginary, समुद्र के अंदर कोई ढूंते नहीं बटेंगा, कि exactly हो line कि इधर है, तार तो इधर दीखी नहीं रहे, तारा सिंग कैसे जाएगा, imaginary line है, एक पिछले बैच की बच्ची ने बड़ा समझदार सवाल पूछा था, सर आपने यह सिर्प लेफ्ट साइड में दिखाया है, राइट साइड में हुआ तो, मैंने का बिटे, रिस्पेक्ट, इस सब जग से हैं, फिर मैंने उसको बला सब जग से हैं, तो उसका unique question, सर पर इंडिया के उपर साइड तो अफगानिस्तान पाकुस्तान ने चाइना है न, तो फिर वहाँ कैसे होगा, मैंने बला वहाँ नहीं होगा, पर सर आपने तो बोला, मैंने बोला यह waterways है, बता दू, point number one, पहले ही clear कर दू, income tax में, section याद करना mandatory नहीं है, like companies act. क्योंकि यहाँ पर इतने हैं, वो हो यह नहीं सकते हैं, याद, तो यहाँ पर section number याद करने का नहीं, हो जाएंगे यह मेरी guarantee. दूसरा, यहाँ case law याद नहीं रखने, हो जाएंगे, यह मेरी guarantee. तीसरा, यहाँ पर कोई specific format नहीं है, solve करने का पहले provision, फिर ये, फिर वो, फिर वो, हमरे यह ऐसा नहीं है, because every question is different. every question is different, तो यहाँ वो नहीं है, तो बिल्कुल यह सवाल, sir, definition learn करना जरूरी नहीं है, हो जाएगी, यह मेरी guarantee, ठीक है, आजाओ, करवा दूँगा, so point number one, मस्ती करना हूँ, जो जरूरी होगी, exam oriented होगी, सिर वो बता दूँगा, unnecessary, कभी भी, किदर भी नहीं बिना, DT बहुत ज्यादा बड़ा है, yes, मतलब बहुत ज्यादा बड़ा, तो जितना काम का है, exam oriented है, सिर पढ़ेंगे सब, लिखेंगे उतना जो काम का है, so India कहा तक extend हो रहा है, बोलो जल्दी से, ठीक है, India का definition is much more relevant in IDT rather than in DT, हमारे को कोई काम नहीं है, yes, पढ़ा, लिखा है तो पढ़ने का है, India means territory of India, as per article number 1 to the Indian constitution, its territorial water, seabed, subsoil underlying water, समझ मा रहा है क्या, seabed पानी पे, subsoil पानी के अंदर, continental shelf exclusive economic zone, another maritime zone, and the airspace above the territorial water, बात वही हो गई, पानी के अंदर, पानी पे, पानी के उपर, 200 nautical mile में आपने कहीं पे भी income generate कर ली, that will be subject to income tax, in India, 200 nautical miles के बाहर है, दोनों country का mutual decision हो सकता है, जैसे इंडिया और पाकिस्तान, कुछ waterways दोनों share करते है, yes, कुछ waterways दोनों share करते है, तो दोनों के बीच में, taxes के purpose से mutual agreement बनता है, ऐसा हो सकता है, कि वो income सिप इंडिया रख ले, ऐसा हो सकता है, वो income पाकिस्तान रख ले, ऐसा भी हो सकता है, कि द अच्छा जी, और मैं आपको एक बात बता दूँ, आप किसी भी कंट्री के कुछ भी वह और हो जाए, यह जो टैक्सेशन ट्रिटी है वो उससे अलग होती है, यह टैक्सेशन ट्रिटी उससे अलग होती है, राइट, चलिए, सेक्शन वन वो शॉट राइटल, एक्स्टेंट अब टू बोलो बेटा, 200 नॉटिकल माइल, इससे उपर अपने काम का नहीं है, एक्जाम बंदफिसे, सेक्शन नंबर 4, सर एक बात बताओ, जब भी हम कोई एक पढ़ते है, 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, आप 298, फिर 1, फिर 224, सब सीक्वेंस है, नंबर से इंक सेक्वेंस चलता है, पूरा का पूरा, तो जिस सीक्वेंस में हम चल रहा है, सीक्वेंस में घर लिए, सेक्शन चार, as it is, जितने वर्ट के साथ एक लाइन में लिखा है, उतने ही वर्ट के साथ रजिस्टर में लिखो. ज जाँ, जितने ही वर्ट के साथ, एक जितना है, सेक्वेंस में लिखाईक के साथ, सेक्शन चाहिए भी जाए나ों चाहिए ट झाल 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 जिस सीक्वेंस में जितने स्लो जाओं प्लीज वैसे चाहिए income tax is payable नहीं सबने नहीं बुला income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income in respect of total income of any person in previous year बरेबर एक और बार बोलेंगे चलो साथ में ठीक है one two three start income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income of any person in previous year हां कुछ तो वाइबरेंट लग रहा है है न सब लोग इतना सब और एक बार और चलो फिर से तुमारे एक्स के लिए start एक्स है की नहीं है एक्स है की नहीं है नहीं है तो चलो उसकी यादों में हम बोलो one two three start income tax is payable for any assessment year at the rate specified in annual finance act in respect of total income of any person in previous year ठीक है तो आपको नहीं लगता है इस word को थो हम already तोड़ ताड़ करके आ गए ठीक है अब देखो कितने word बाकी है हमें income word समझता है क्या नहीं assessment year समझ रहे गया नहीं annual finance act के rate समझ रहे गया नहीं total income क्या होती है समझता है गया person में कौन-कौन आता है समझता है गया previous year क्या होता है यह समझता है क्या इन सब को तोड़ना पड़ेगा आपको तो पता है मैं average बच्चा हूँ यह मेरको इन सब को तोड़ना पड़ेगा यह हर एक word है जो अगले दो दिन तक चलते रहेंगे हरी इत्ते सारे word है आपको तो पहली बार मैं ACT पड़ रहा हूँ आपको तो मालूम है ना आप पड़के आए हूँ मैं थोड़न पड़के आए हूँ अब tax word सिर्फ एक जाना पेचाना word इसमें एक ही है tax जिसको भी हमने तीन पार्ट में लिखा what is tax, direct tax, indirect tax, tax include tax, sarcharge says फिर हम लोगोंने तीसरी चीज़ लिखी कि यह tax के type किते है yes or no, उसमें भी तीन पार्ट थे चलो आप discuss करते है income जिसको आपको था इंतजार income ठीक है, पिन बेन नीच रगदो, अभी 15-minute पिन का कोई काम नहीं है और please, सभी लोग, specially मेरा वो वाला बच्चा, ये वाला बच्चा, सहरा डिजर्ट वाला और इदर वो पिलर के पीछे वाला, आप लोग भी support करेंगे, ठीक है, जवाब देंगे हाँ, income, मैं आपको सबसे पहले examples दूँगा और आपको सिर्फ मुझे ये बताना है, income है या नहीं है, please right now don't go into the matter, ये tax लगेगा के नहीं, आपके हिसाप से सिर्फ ये समझना है, ये income है या नहीं है तो मैं prestige point पर समोसा बेचता हूँ, is it an income or not, मैं prestige point पर classes लेता हूँ, chicken बेचता हूँ, income, acting करता हूँ, stand-up comedy मैंने कुछ बोला ही नहीं, मैंने कुछ बोला, cricket खेलता हूँ, advertisement करता हूँ, investment किया company में dividend आया, रस्ते से जा रहा था, भेलपुरी खा रहा था, दो जा, नहीं बंद हो गया, 500 का note मिला is it an income, online वालो, is it an income, सोच हो, मैंने discussion करना नहीं बुला, सोच के रखो अपना discussion मैं वो Sultan मिड जा, मदर किया पैसे आया मदर किया पैसे आया — पाउडर बेचा इनकम आई — पाउडर बेचा इनकम आई इनकम आई, इस इन इनकम, क्रिकेट का सट्टा लगाता हूँ, जननत का इम्रान आश्मी है मैं, इस इन इनकम, मैं मंदिर में गया, तिरुपति बाला जी, बगवान के लिए इनकम है क्या हूँ, हमें नहीं पता, इसलिए तो हमें परसन मतलब क्या ही है समझना न, इस भगवान अपरसन, तुम नो क Excuse क कि बच्चे होते है, एक होते जो पढ़ते है, एक होते जो मस्ति करते है, तुम तीसरे और आविशकार करते हो, पड़ाया है उसको कैसे समझ मा आया तुम्हार को बगवान इंकम परसन या नहीं है कैसे डिसाड गया तुम्हें बगवान परसन या नहीं है करेंगे डिस्कस्स रुको तो, मैंने अभी तुमको सिब सोचने बोला आगे दिमाग ने लगा नहीं बोला तो बताईए मैं टायर पंचर सुधारता हूँ, is it my income? तो एक दिन मेरी बुवा मेरे घर पे आई और उननों मेंको 500 रुपय लिफापे में दीए Is it an income? सोचते जाईए हमें discussion करना है, ठीक है, सोचते जाईए एक दिन पैसों के बहुत जरुत पड़ी, मैंने मेरी किड्ने बेच मारी Is it an income? Is it an income? सोचते जाईए, ठीक है? मैंने कहा, फिर my lord ये कोट का ध्यान बढ़काना चाहरा है मैंने क्या कहा, मैं सिर्क बोलते जा रहा हूँ, तो अपने मन में एक decision लेलो फिर हम लड़ेंगे, जगड़ेंगे, कुछ तो करेंगे, yes, income है या नहीं है, तुम decide कर लो तो बच्चपन में न, क्या हुआ था, मेरा root canal हुआ था, तो उस टाइम पे सोने का दाथ पपा ने डलवा दिया पैसों की जुरत पड़ी, मैंने बेच मारा दाथ बेचा, सोने का, पैसे आये, is it an income सोचते जाओ, फिर मैं मराथी movie प्रोड्यूस कर रहा था, आर्ची वरवर, महराश्टर गौर्वर्मेंट से सबसीडिय आई 40% की, production cost के 40% महराश्टर गौर्मेंट से आये, is it an income ड्रीम 11 में टीम बनाई, एक करोड रुपे जीता, is it an income, local भहिया के पास जाके 60 लगाया is it an income, सोचते जाओ, सोचते जाओ, सोचते जाओ, कोई तकलीफ नहीं है, सिप सोचते जाओ, कि क्या ये income है, ये income नहीं है ठीक है, अलग-अलग example चल रहा है हमारे, मैं न, you know, infosys में job कर रहा हूँ, salary मिल रही है infosys में job कर रहा हूँ, salary मिल रही है, prestige point के पास बच्चे आते पढ़ने के लिए, तो मैं PG में बच्चो को रखता हूँ और monthly rent लेता हूँ वो exam नहीं मानोगे तुम, वो भी income है, हाँ, मैंने shares बेचे, loss में अब सवाल यह है, do income also include negative income, concept समझा गया, सवाल यह है, do income also include negative income, चीक है, तो चली एक-एक करते हैं, चीक है, सबसे पहले powder बेचा, drugs बेचा, murder किया, हवाला किया, पैसे आए, is it an income, those who say yes, raise your hand, बढ़िया, यह income है, those who say यह income नहीं है, please raise your hand, और जिनने हातने उठाए, उनके कहां busy है, अरे, मतलब हो सकता है, लिख रहे हो, possible है न कुछ लिख रहे हो, गंदी सोच, possible है न कुछ लिख रहे हो, हाँ, तो कुछ जो कह रहे हैं, income है, please एक बर और, हाँ, कुछ जो कह रहे हैं, income है, ठीक है, यह income है, उठ जा, खड़े हो, ठीक है, यह हमारे पास एक भाई है, जो कह रहे है, income है, illegal activity से आने वाली income, income है, कौन कह रहे हैं नहीं है, कौन कह रहे हैं नहीं है, खड़े हो जो भाई, ठीक है, आपका भरपूर entertainment की जिम्मेदारी मेरी, दोनों पक्ष, आपको आवाज नहीं आए, म आप अपने client को defend कर रहे हो, ठीक है, आप कह रहे हो, यह income है, मतलब आप income tax department से हो, वो कह रहा है, income ही नहीं है, मतलब income tax department से नहीं है, चलिए शुरुवात करते हैं, चलिए शुरुवात करते हैं, Hello, income का definition है, मैने कप पड़ाया, नहीं, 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 मैने एक भी definition पड़ाया, अरे, subject ही चालो नहीं क्या, आपने definition कितर से पड़ी, income मतलब, assume बोलो, नहीं, ऐसा मत बोलो, लोगो शक हो जाएंगा ये कप पड़ाया, master ने, नहीं, नहीं, पॉइंट वी नॉटेड, my lord, हाँ, इसको जरा लिखो मत बत आप समझ लो, हाँ, oh my lord, जागो, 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 हाँ, अरे, भाई, हमको देने बाटिया, हमको कोई तक्लीब नहीं, आरे, सव कमाया, तीज देना है, नहीं, दे देगे, चलो, हमको क्या प्रावलम है, इल्लीगल भी चलेगा, एल्लीगल एक्ट के लिए पैसा ही जब्त कर लेगा, एक मिनिट, बताएगा कौन, पर एक सवाल है, बताया नहीं, तो टैक्स कैसे देने के लिए अग्री करोगे, यह तो कोट का देन मटकाना चाहरा है, अरे, जब दिखाओगे नहीं, तो पता कैसे चलेगा, है, हो गया काता हूँ, हाँ, अभी भी किसको लग रहा है, इनकम है, कोई अच्छा की केस दे हो उसके आत में, हाँ, खड़ो, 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 क्लाइंट को डिफेंड करना, है क्यमार रहा हो, हो हेलो, पैसा, पैसा होता है, गांधीजी की तस्वीर अरेक पर ओती है, लीगल-िलीगल इंकम है, एक मिनीट, हमक्यों है, ये लीगल है, नहीं है, हम क्यों ज़िए इनलीगल एक्टिविटी है इनलीगल हट भाई पैसा पैसा होता है भाई बात समझ पाउडर बेच का आई या पाउडर बेच का आई इंकम तो इंकम है, हम तो टैक्स करेंगे आप books में show कैसे करेंगे बस इतना explain कर लेजे मैंको books ही नहीं बजानी मेरे को books ही नहीं बजानी सुर्ट ऐसे नहीं और धो Oregon नहीं है तो बल्लाय का गया न सार्ब हां तो आप बोलतरो तो black भी है books नहीं भी बना hon hold तो भी tax करू मैं- मैं टैक्स भी नहीं दूँगा I like you as a friend खाई जाब आशी बोले तो भाई यह जित्ते पे दिख रहे हैं कि इलिगल इंकम नहीं है मतलब आप उस पर टैक्स नहीं देंगे वो इंकम ही नहीं मान रहे वो कहना ही है इंकम ही नहीं है हम इस पर टैक्स नहीं देंगे तो हम कॉंक्लूड कर रहे हैं क्या इस पर टैक्स नहीं देना इलिगल इंकम पर टैक्स नहीं देना ऐसा तो जवाब दो मराटी में एक कावत है बाप दाखाओ नहीं तो श्राद्द कर अभी है तो प्रूव करके दो मैंने तुमको यह मेरा जवाब अभी तक आया नहीं है मैं सिव तुमको लड़ा रहा है पर मैं चाहता हूं तुम अंदर से गलत निकालो तो सही अंदर जाए जी बच्चे एक मिनिट एक लड़की भी हा इलिगल है तो नोट टैक्सल लोजाएगा तो इलिगल है हाँ वो भी वह कोर रहे है वो भी सपोर्ट कर रहे है कि यह ईलिगल हैँ, हमको टैक्सिं country not यह कह रहा है, सुनो यह कह रहा है, यह illegal है और हमें इस पर tax नहीं देना, yes भाई शुप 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 सर, illegal के लिए किया गया खर्चा में, expenses नहीं नहीं नहीं, तो वही तो बात हुई न, वही यह बोल रहा है understand, he has a very simple point, illegal activity से आने वाली चीज, income नहीं है, तो हम tax नहीं देंगे हमें वह व्यक्ति चाहिए, जो कहें कि यह income है और इस पर tax देना ही पड़ेगा जी, एक मिनिट सर, मेहनत तो दोनों काम में लगती है, मा कहती है कोई धंदा छोटा नहीं होता, धंदे से बड़ा कोई धरम नहीं होता मेहनत तो किसी भी काम में होती ही लगती है न, ऐसा है कि आप बोलो कि यह मेहनत नहीं है, मेहनत तो लगती है, काम कैसा भी हो, मेहनत तो लगेगी न अवरो, तो यह income है, और एक मिनिट, लीगल है, इलीगल है, यह criminal procedure code देखते बैटे, हम income tax में क्यों दिमाग लगाए, point to be noted my lord, अगर यह criminal activity है, there is a separate law, criminal procedure code, CPC, उसके लिए separate penalty है, IPC, मैं गया को दिमाग लगाँ, income income होती है, अच्छे एक मिनिट, आप गुल रहे है, white और black, note का color तो change नहीं होता, बात समझे है, तो हम कहना है कि इस पर tax दिना पड़ेगा, okay, आप books of accounts check करोंगे, हम बनाते, बोलो, आपका जब से यह issue है न, books होंगे न, accounting कैसे नहीं होंगे, accounting icon नहीं होंगे, drugs, sold, वैसे भी, मान लिजे आपका medical का store है, white color का glucose का powder बेचो, या हम white color का powder बेच रहे हैं, बात तो एक ही है न, उसका research मिल जाएगा, details, आपको accounts बनाने का problem है न, हम बनाएंगे, आगे बोलो, books चाहिए हम देते, accounts, अच्छे, एक minute, मैं all deep में जाता, foundation में accounts पढ़ते वक्त तुमको कभी किसी ने बताया, कि सिर्फ accounting जो होगी, वो legal business की होगी, hello, accounts में तुमको किसी ने समझा है, accounting सिर्फ legal की होगी, accounts तो तीन rule, account is a very funny language, वो तो तीन rule देके खादा हम हो गया, है न, तो फिर तो भी है सब कुछ, अच्छा, और मैं अगर drugs बेच रहो तो accounting का rule का हम बतल रहा, debit what comes in credit, what goes out, हाँ, point to be noted, लिखना, अगर उसको एंकम माना तो उल्टा, गवर्मेंट का tax बढ़ रहा, तो गवर्मेंट छोड़ना क्यों चाहेगी, for example, cigarette शेहत के लिए बहुत मस्त है, शानदार flavor में आती है, सामने से जलती रहती है, अंदर ठनक पहुंचाती है, बरबर ना, तो दीखना illegal है क्या, नहीं, सरकार को income मिल रही है, काम कतुम, उल्टा illegal को अगर income मान ले, तो सरकार को तो tax जादा मिलेगा, तो सवाल बरता ही है, legal income, income सिब legal होनी चाहेए, illegal भी income ही है, illegal भी income ही है, एंद आंसर इज, चले, दूसरे point पर आते हैं, नहीं, नहीं, ऐसे दोड़ीन होता है, ठीक है, हाँ, हम income tax में tax नहीं रहे, legality, illegality, CRPC देखते बैठीगा न, whatever is the end of the day, we are thinking about night, रात अच्छी गुदरनी चाहिए, मुझे दिन का टेंचन नहीं है, तो इस सवाल को ही है, दूसरा, दूसरा, अरे रुको रुको, ऐसा भहुत सी चीज़े आएंगे, हाँ, तो मेरी बूँ आई थी, मैं इको 500 का लिफफफफ़ पकड़ाई थी, इसको मैं gift कह सकता हूँ, हाँ, तो is gift income? So, मान लो, मान लो, बाबू की शोना ने जादू की टोना को टेडी बेर दिया, तो बाबू शोना ने अपने बाबू शोना को टेडी बेर दिया, सपोज मेरे साइस का दिया, तो ये gift tax होना चीए कि ने होना चीए? होना चीए कि ने होना चीए? हाँ जी, is gift income? जी, अगर certain limit के उपर जाए, तो ये income है, देखिए, मैं taxability नहीं पूछ रहा हूँ, मैं अगेन आप सब को बता रहा हूँ, आपका ध्यान बार-बार रिस पोइंट पे जा रहा है, बचे बचे, आपका ध्यान बार-बार रिस पोइंट पे जा रहा है, ये tax होना या नहीं? मेरा सवाल बड़ा clear है, ये income है या नहीं, हम बाद में decide करेंगे, इस पर tax लगाना है या नहीं, पहले ये सोच के देखो, income taxes है, income के definition में ला सकता है क्या, हाँ, बदाईए, मिलता जिसको है, मजा उसी को आता, तो tax भी वही देगा, देने वाले के लिए तो खर्चा है ना, मान ले, तुने तरी पाच्छे गल्फरंड को टेड़ी वेर दिया, तो तिर ले तो expense है, expenses में हम काय को tax लेंगे, जिसको मिल राया income उसकी है ना, बटा, हाँ, तो is gift an income, बोल भाई, हाँ, हाँ, gift में सर consideration नहीं लगता, तो यह income नहीं हुई, क्योंकि contract नहीं है, without consideration there cannot be contract, बरबर ना, but love and, उसके exception में था ना, भाई आदे तरे भाई को, यादे मिल को, तो भाई का case फेल हो गया, अब बताईए, income है या निए, जी भाई, दो अलग-अलग चीज़े है, हाँ, मैं क्या मूल रहा हूँ, tax होगा के नहीं गलत दिमाग, पैसा मिला gift, is it an income or not, wherever, best, तीसरा example, मैंने जवाब किसी का नहीं दिया, क्योंकि जवाब आज का matter है ये नहीं, इंतिजार करिए, इसे शायरी से समझाना चाहूँगा, एक ही दिन में समझ लोगे, क्या मुझे, मैंने खुद को बनाने में सदिया भी ताईए, income tax 1961 से चले आ रहा है, एक दिन में थोड़ी समझ पाऊगे, हॉले हॉले धीरी धीरे, आराम से, हमें किसी दूसरे शायर भागना नहीं है, हम यहीं के हैं, चलो, start, तीसरा था, सुनो दो, तीसरा एक्जामपल था, कि मैंने मेरा किड्नी बेचा, पैसे आए, income है, income है, income, income ब्रो, hello, Gujarat, income, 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 तो किड्नी बेचना आपने इलीगल मानके, income मान ली, गचब की पार्शलिटी है भाई, किड्नी बेचने पर तुम्हारा लीगल, इलीगल कुछ ध्यान नहीं आया तुमको, किड्नी बेचना पर ऐसा आया, income, चलिए ठीक है, accept करते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, वो, shares बेचे, loss में, पर वो तो negative है, is negative also an income, is negative also an income, चीक है, सोचते हैं, बहुत बढ़िया, फिर, सुनो ना, मेरे को एक और सवाल आया है, मैंने किसी किया job किया, salary कमा, is it an income, yes, PG, is it an income, yes, वो, मैंने investment किया, dividend आया, FD में invest किया, interest आया, is it an income, yes, हाँ, याने, मोटे मोटे तौर पे, अच्छा, वो, subsidy मिली गवर्मेंट से, गवर्मेंट से, subsidy मिली, is it an income, yes or no, and the answer is, यही हमको कल समझना है, है सर, आज बता दो ना सर, कैसा है, मैं आज बता दू, मेरेको कोई problem नहीं है, लेकिन रुको तो, इसको पता है, जो तुम अभी समझना चारे, उसको क्या बोलते है, curiosity, इसको क्या बोलते हैं, कि रुको जरा, मैंने लेक्चर खतम नहीं गया, जब लेक्चर खतम होगा, जब मैं कहूँगा, बाए बोलो बच्चो, और मैं को, तो आज लेक्चर दस मिनिट लेट मिला है, अज यहाँ, तो मेरा हख बनता कि नहीं, अचा सुनो, और और और, सुन, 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 पांच मिट, पांच मिट, और इंकम है मेरे पास, सर वो दान पेटी में मैंने पैसे डाले थे, अब मैं एक एक करके आपको क्लियर करता हूँ, आज का पहला केस, इल्लीगल अक्टिविटी से रिलेटेड़, क्योंकि मोस्टली इशू हही है, एक जज्जमेंट है, इस जज्जमेंट का नाम है, टी एकुरेशी सुप्रीम कोट जज्जमेंट, टी एकुरेशी सुप्रीम कोट जज्जमेंट, अब इस जज्जमेंट में हुआ क्या था समझी है, यह लैंडमार्क जज्जमेंट है, जिसने यह डिसाइड किया कि, क्या इल्लीगल अक्टिविटी से आने वाला इंकम, इंकंम टैक्स में टैक्स हो सकता है यह नहीं हो सकता एस तो अन्डEस्टेंड हुआ क्या थाओ, टी ए कुरेशी सब क्या करते थे, smuggling करते थे और smuggling करके क्या करते है वो गुड्स, ज्जल करते थे, एक दिन Custom fav department वहलोंग ने goods confiscate कर लिया, ठीक है, और वापस दिये ही नहीं, अब जितने goods custom department वालों ने confiscate किये, इन्होंने profit and loss account बनाते वक्त, expenses book कर दिया, debit all expenses and losses, loss by confiscation, तो custom department ने जो confiscate किया था, उसको उनने loss claim कर दिया, matter EO के पास गया, EO books of accounts check करने लगा, जब EO books of accounts check कर रहा हूँ, कहते है, loss from confiscation, गुलायव, कुरेशी साब को कहा, मिया, क्या है यह है, उन्होंने कहा, सर, देखे, यह जो goods है, यह custom department वालों ने confiscate कर लिये है, तो मेरे लिए तो यह loss हुआ, क्योंकि मैं कोई goods मिलने नहीं वाले, यह इसको अलाव नहीं कर सकता मैं, illegal activity है, मैंने अगर इसको अलाव कर दिया, मैंने अगर इसको अलाव कर दिया, तो हर वेक्ति illegal activity करना चल जाएगा, I cannot allow it, I cannot permit you to get this done, T.A. Qureshi, वाह साब, from past 10 years, you are taxing my income, the income is out of that activity only, तो यह क्या बात हुई, आपको अलाव करना चाहिए, मेरी income वही से आ रही है, ने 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 यह हमको पहले पता नहीं दा, आप पता चला है, income is taxable, expenses cannot be allowed, गलत, यह क्या बात हुई, I like you as a friend, अगर आपको मेरे income tax करनी है, तो फिर मेरे खर्चे भी consider करना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा, यह तुमारा order, अगर मेरी income tax करनी है, तो मेरे खर्चे भी अलाव करने पड़ेंगे, ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हें मेरी success में रहना है, मेरे struggle में भी साथ रहना होगा, देखिए, ऐसे नहीं हो सकता, यह illegal activity है, देश के अंदर में आप smuggling करके आने, my lord, यह illegal activity है, यह में अलाव नहीं कर सकता, अगर इसको अलाव कर दिया, तो देश में illegal activity चालू हो जाएगी, सार एक मिनिट फिर income भी tax मत करो न, जितना tax पिछले 10 साल से बराया refund करो, लो, चलो, लो, यह check number, hello, QR code, भाई, बात simple है या नहीं है, तुमको अगर मेरी income tax करनी है, तो फिर यह मत पूछो कहा से आई है, मजे करो, पर अगर मेरे expenses तुम claim नहीं कर सकते, एक तरफ तुम expenses claim नहीं करोगे, दूसरे तरफ मेरी income में tax करोगे, ऐसा नहीं चलेगा, मैंटर कोट में गया, Landmark judgment by Supreme Court, T.A. Kureshi judgment, illegal income is chargeable to tax, income tax has nothing to do with legal or illegal, there is a separate law, civil criminal procedure code, civil procedure code, the police will take action accordingly, it is not the responsibility of income tax department to check it's legal or illegal, income tax department is only, is only logically related to only one aspect, is it an income, yes, it is chargeable to tax, income tax has nothing to do with legal or illegal, अब पावडर बेचके कमोँ या पावडर बेचके कमोँ, income income tax मही आएगी, Supreme Court का Landmark judgment, और अब मेरे बच्चे से पूछना चाहूँगा, बता, interpreter ने अगर कोई decision दे दिया, do it becomes law, interpreter ने अगर कोई interpretation दे दिया, do it became law, yes or no, तब से, आपको पता है, income tax department को, इसे income भी consider करना पड़ा, और इसका deduction भी देना पड़ा, loss का deduction भी देना पड़ा, income tax department हारा था, और इतिहाज कवा है, जब तब income tax department आया है, अगले साल amendment हुआ है, बड़े गचब के लोग है, वो और हार जाते हैं, तो बाद में है न, क्या करते हैं, amendment कर देते लोग में, next year का amendment सुनो, आप सब परिशान हो जाओगे, next year से, illegal income is also chargeable to tax, but expenses related to illegal income, is not allowed as deduction, मतलब बेटा, गेम किसी का भी हो, जीतेगा income tax department थी, समझना रही बाद, you are thinking about the game, he has the whole system, इसका अपना पूरा system है, system का spelling S-Y-S-T-U-M-M, समझना रही बाद, सो मता ही अब, आज का इस्व हमने आज इसकस कर लिया, is illegal income also chargeable to tax, yes, illegal income, judgment का नाम है, T-A-Qureshi judgment, supreme court judgment है, it becomes law, yes or no, no, दूसरा, is gift an income, the answer is yes, yes, वो taxable है या नहीं, आगे discuss करेंगे, it's an income, yes, it's an income, तीसरा case, मैं रस्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था, 500 का note मिला, is it an income, well, it's an income, we will show it or not, it's a different matter, if you show it, what happens, if you don't show it, what happens, we have to discuss, but is it an income, नहीं है, यह इसके type of receipt पे depend करती है, किस पे depend करती है, बोले जल्दी से, type of receipt पे depend करती है, तो आईए जड़ा लिखते हैं, दो मिनिट पर दो, अच्छा मेरे regular time तो उत्तको लें दो, मेरे time क्या है, एक तीस, तुमारी घड़ी देख लो, अब भी मेरे पास दो मिनिट बाग की है, बरे-बरे की नहीं, मैं मेरे time तो लोगा ना या, रहसा मत करो न, तुमार लिए मैं किता, मेरे बीवी बच्चे को छोड़के आया, income, the word income is defined in income tax act, the word income is defined in income tax act, इदर देखो, आप की ही book में, section 224 पे क्या लिखा है बिटा, income, 224 पे आपकी book में क्या लिखा है बिटा, income, under section 2 subsection 24, income can be, legal or, illegal, judgment का नाम याद नहीं आ रहा, T. A. Qureshi judgment, supreme court, income means, receipt, but, every receipt, is not an income, income means receipt, but every receipt is not an income, income means receipt, but every receipt is not an income, done, चलो, book बंद करो, revise करेंगे, book बंद करो, revise करेंगे, ठीक है, इसके बाद costing का लेक्चर है, अभी शेक सर का, and then शाम में पांच बजे अकाउंट, आज हम लोग आए, आज हमने सबसे पहले समझा, कि law में जो amendment आते हैं, वो amendment क्या, किसी को सपना आता है, कि amendment कर देना चाहिए, नहीं, तो हमने समझा, law कैसे वक करता है, law maker, इधर देखो, law makers, law implementers, law interpreters, law maker law बनाते हैं, implement करते वक्त दिक्कत आई, तो implementers, makers को बताते हैं, अगले साल amendment करना है, फिर आपके और department के बीच में, हो सकता है, dispute हो जाए, चीजों को लिकरके, तो case laws भी, क्या करते हैं, अगले साल के law का part बनते हैं, जब T.A. कुरेशी judgment हुआ, तब जाके अगले साल law में amend हुआ, कि income तो tax करेंगे हम, expenses allow, so amendment इस तरह से बनता है, ठीक है, इसके बाद हम घुशे, next word के अंदर में, taxes, taxes कित्य प्रकार क्यों दे बिटा, दो, direct tax और indirect, क्या direct tax personal income पे दिना पड़ता है, indirect tax impersonal income पे दिना पड़ता है, yes, direct tax कैसा nature का है, progressive, progressive मतलब higher the income, higher the tax, IDT कैसा है बिटा, regressive, सब लोग revision में साथ दो, bag back, सब छोड़ दे, revision में ध्यान दे, regressive basis, regressive basis मतलब income से कोई लेन दे नहीं, सब के लिए, same, yes or no, right, इसके बाद में, tax में क्या सिर्फ tax collect होता है, नहीं, tax also include, surcharge and CES, क्या surcharge सिर्फ तभी applicable होता है, when the income exceeds a prescribed limit, HEC is applicable even if there is a tax, yes, okay, so every year, 1961 का law हम 2023 में पड़ रहे हैं, why, because of budget, budget से क्या आते हैं, amendment, budget कितने तारीक को आता है, 1st February, कौन प्रेजेंट करता है, Finance Minister, as per fiscal responsibility and budget management act, in the year of election, एक budget की दो budget, otherwise, एक budget आएगा, budget में amendment आते हैं, yes or no, amendment is nothing but proposed change, IDT के amendment कबसे applicable होते हैं, उसी राच से, DT के amendment कबसे applicable होते हैं, 1st day of next year, and hence act 61 rules 62, यार आएगा bro, हां, इसके बाद हमने section पता, the act will be called as income tax Act 1961, it is applicable to all of India, India extend up to, 200 nautical miles, वहा से खुसे section 4 में, section 4 का पहला वर्ड लिकाता income, हम income उधुनने निकल गए, income को हमने discuss किया, अब तक सिब दो वर्ड पडे, income defined है, definition नहीं पडी, हां, पर इस बारे में discuss कर दिया, income tax has nothing to do with legal or illegal, इस पर हमने एक judgment समझा, T.A. Qureshi judgment, is this done, thank you, bye अच्छो, any student, any kind of doubt, please come, online वालो, आपके कोई doubt है, please ask, Sachin लिख रहा है, I love you, okay बिटा, I love you too, इंडिया का लोई यह कहता है, कि the moment gift is received, it's an income, sir, maja आ गया, thank you, sir, illegal income दिखाया नहीं, तो क्या होगा, दो दिन रुख दो दिन में समझाता हूँ इंलिगल इंकम दिखानी तो क्या होगा दो दिन बात का concept है CES ना divide होता है ना center के पास रहता है उसको सिर्फ center के पास रखा जाता है जिस purpose है उस purpose के लिए use किया जाता है उसका division का कोई लिंदे नहीं है CES fix percentage का होता है 4% बिल्कुल ऐसा होगा पड़ जो इतने high income earn कर रहे हैं लॉजिकली सोचके देखें ना उनको फरक भी पढ़ रहा है कैस से एक extra percentage देने से उनको कोई फरक नहीं पढ़ रहा section 298 explain करू section 298 के अंदर में central government के ने power दिया है CBDT को कि वो general या special order निकाल करके जहां लॉम को implementation difficulty आ रही है वो implementation कर सकते है उसको वो implementation कर सकते है पूछेंगे ना अगर मान लीजे मैंने बोल भी दिया income tax department को कि मैं भी या जुआ खेलता हूँ उससे पैसा आता है तो income tax department max to max क्या कर सकता है ऐसे पुलिस को बता सकता है they cannot take action no क्यों अरे भाई एक मिनिट वो पुलिस को जाके बता भी देंगे मेरी जो income है वो तो पिछले साल किये न जिसमेर को भी tax भरना है और जो current year की income आईगी हम उसको current year में deal करेंगे मान लीजेगे इंकम एक limit के उपर जाई नहीं रहा हम इस साल tax नहीं देंगे फिर पुलिस कारवाई होगी सब होगी सब होगी चलते रहेगा बाहर आऊंगा फिर वापस कभी ना कभी तो कुछ करूंगा बिलकुल अगर income कमाई है और limits न उपर है तो tax तो आएगा न ब्रो एक मिनिट सिर्फ क्यामरे सटना और भी कुछ दाउट है हाँ अल्रेडी टेलिग्राम गूप बन चुका है हाँ जी कल डिसकस होगा क्या माइनर को भी income tax लगता है क्या कल डिसकस होगा परसन की डेफिनेशन में वेल्ट टैक्स जो लगता था वो आपकी प्रॉपर्टी का वैल्यू अगर उस लिमिट से उपर जाता था तो लगता है सरचार्ज आपकी income limit के उपर से specific purpose के लिए यूज होता है ना सरकार गया सरचार्ज अगर income एक लिमिट के उपर जाता है इसका आपकी प्रॉपर्टी से कोई लिए निन नहीं है सर इल्लीगल इंकम कोई दिखाएगा ही क्यों ऐसा नहीं होता अगर नहीं दिखाया तो क्या होगा यह हम टैक्स रेट में डिसकस करेंगे कि मानलो तुमने दिखाया नहीं पर इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पकड़ लिया होता है ना रेड 200 करोड मिले 50 करोड मिले तो जब मिलेगा तो उस दिन क्या होगा वो डिसकस करना है अपने को इसको कहते है अन्डिस्क्लोस्ट इंकम आपके चाप्टर में लिखा है पीछे एंड में इमर्जेंश इलेक्शन लगगे तो इंटरीम बजेट फिर भी उन्हां प्रेजेंट करना पड़ता है कि इसमें इलेक्शन रोजेट पाश हैर के पेले ही इंटरीम बजेट प्रेजेंट करना पर आप जितने लोगों का ये सवाल है ना कि इल्लीगल इनकम हुआ तो फिर इसको दिखाएंगे कैसे और टैक्स कैसे करेंगे नहीं सीज करने का राइट नहीं है ना इंकम मैंने कम आई है मैंस तुम क्या ले सकते हो टैक्स काई को पूरा लेंगे मैंस रेट आफ टैक्स लेंगे ना आप पेनल्टी पर्सेंट लगाओगे वो भी टैक्स का आप इंकम ही टैक्स नहीं कर सकते ना मैंने जित्ता कम है वो पूरा दे दे मैं क्या बोलूगा भाई मैं मेरा घर परिवार कैसे चलाओ मैंने बैंक लोन पे लिया है कि अ यह उसका प्रोफेशन है ना पूलिस देखते बैटेगी है कि उसको जेल में डालना है उसका यह activity बंद कर दो यह पूलिस देखते बैटेगी इंकम टैक्स में हम यह देखेंगे अगर यह इंकम है तो हम इसको टैक्स कर देंगे सब जगवे, मतलब रोड से भी हो रहा है, मानले ट्रक लेके आ रहे तो उस पर भी है, जिस साल में बिटा इलेक्शन होते हैं, अब फरवरी जैसे 2024 में इलेक्शन होगा, तो फरवरी में एक बजट लाना है, वो तो कस्टर में वो लाएंगे ही, पर वो इंटरिम बजट होगा, ठीक है, अब जून में इलेक्शन होगा, फिर नई सरकार आई, अब नई सरकार फिर से एक बार सेशन लेती है, और उसमें बढ़ता है, वो होता है, फाइनल बजट, य देख, फरवरी से जून, जुलाइ से आगे, यहां मार्च होना चाहिए, जुलाइ अगस्ट में आएगा, फ्रॉम मार्च, एक मिनट, पर आपके बाद आपको समझ में कुछ पॉर्ड है, आपको कांकर रहे हैं, नहीं, अंडर्स्टाइड, क्योंकि जो आपने लॉग लेक expenditure incur करना है, ठीक है, अब मैंने खर्चा किया, क्योंकि companies act बोल रहा, अब मैंने खर्चा कर दिया, companies act बोल रहा तो, मैंने P&L को debit कर दिया, income tax department वाला बोलता है, यह business का खर्चा है, यह मैं क्यों allow करूँ, यह business का खर्चा थो नहीं, यह मैं क्यों allow करूँ, तो इस बात के dispute को बोले कर के, तो तुम जा सकते है, आप बोलोगे, दर्शन सर बोल रहा है, करना है, विजय सर बोल रहा है, नहीं करना है, मां करूँ किया मेर को यह clear करो, बिल्कुल, बिल्कुल, वो पुलिस देखते बैटेगे, यह हमारा काम नहीं है, लीगल इल्लीगल वाला मैटर पुलिस एंडल करते बैटे अमेंडमेंट जब आता है यह discussion हो करके यह finance act का पार्ट बन जाता है finance act में जो amendment होते हैं वो income tax का पार्ट बनते है सो बजट में चेंजेस आये, ये चेंजेस जैसी अपरूव होगा, इट बिकें पार्ट ऑफ फाइनस अक्ट, फाइनस अक्ट में से रिलेवेंट जगह पर ये इंकम टाक्स में इंसर्ट किया जाता है, अरे भाई, जुलाई से मार्च तक चलेगा न, तु वापस समझ, इदर एक फरवरी दोजार चुईस, एक्जिस्टिंग मोधी गवर्मेंट चल रही है, पर एक फरवरी दोजार चुईस को बजट तो लाने ही पड़ेगा बिटा, निर्मला सी तरमन जी इस बजट को प्रेजट को प्रेजेंट करेगी, अब जिस साल इलेक्शन होगा, प्रधान म या अगस्ट में होता है, यह अपना नया सेशन लेंगे, जो इंटरिम बजट बना यहां पे, यह फरवरी से लेकर के कब तक चल रहा है, जुलाइ तक के चल रहा है, अब जुलाइ में पहली बार गवर्मेंट बन के आएंगी, मोधी जी बोलेंगे हमार को इत्ता प्रतिसा अब समझ में आया गेम, अब एक फरवरी दो हजार पचीस, जो भी नया फानेंस मिनिस्टर है, यह और बजट प्रेज़न कर देगा, इस साल दो बजट आये, क्योंकि सरकार बदल सकते थी, अब यह सरकार तो अगले चार साल रहेगी, रहेगी Profit is considered as income only, कल समझेगा, वही बता रहा हूँ, 10 ग्रॉस रिसीट हुई, 10 रुपे तुने रिसीव किये, पर चार खर्चा भी तुने रिसीव किये, पर चार खर्चा भी, तो किये, तिरको बोलेंगे 10 पर tax दे, तु क्या बोलेगा, एक मिनिट, चार मेरे खर्चा भी हो, उसको भी consider करो, income, sales पर मेरा tax मत करो, income पर tax करो मेरे, the income tax, the income tax is a difference between receipt minus cost, income. क्या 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 वापस बुल? सर्चार का गणचप्ट अब हमने discussing नहीं किया, दू दिन लगेंगे, पहाँ पॉचने के लिए. मैं समझा रहा हूँ बेटा, मैं समझ गया तेरा सवाल क्या है, hold on, very early question है, सर्चार वर्ड पढ़ाएं सिर्फ. एक law को लगाता है, दूसरा अगर law के implementation में कोई issue है, जैसे court, law बनाने वाले authority हो के MLJ, उसने law बना के रख दिया, तो court की ज़रोती क्यों है? जैसे, अगर तू देखेगा, transgenders, अब तक के हम सिर्फ दो ही community रखते थे, male और female, अब इस law से किसको दिक्कत थी, जो third category है, इसको दिक्कत थी, that is transgender, वो कह रहे थे, हम भी तो exist करते है, हमारे rights कि दर है, आपने जितने rights लिखे है, ये male और female के लिखे है, पर हमारे भी तो rights है, हम भी human है, जिस तरह से हम है, हमारे बनने में गलती है, हमारे आत्मे